हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है दोस्तों सभी के। I hope आप सभी बढ़िया होंगे, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो गाइज आज होगी सिलेक्शन वाली क्लास, मतलब टॉप सिलेक्शन वाली क्लास नहीं, मतलब टॉप करने वाली क्लास होगी ना, अगर टॉप टेन में आना है तो। गाइज आज मैं आपको रिवाइज कराऊंगा सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट that is utilisation और साथ साथ में बेसिक इलेक्ट्रिकल, है ना। तो आज से यूटिलाइजेशन की गई टेंशन तेल लेने। तो गाइज शाम के छह बज चुके हैं, सभी को राधे राधे और आ जाइए फटाफट से आप सभी लोग यहाँ पे। Good evening everyone, Gaurav, Shubham, Sujata, Atri and Sandeep, Shweta, सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग। चलो स्टार्ट करते हैं फिर अपन लोग, है ना। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, according to the Lambert's law the illumination surface is proportional to, बताइए फटाफट से क्या होगा। Good evening Anjali and good evening Priyanka, सभी को। चलो बताइए जल्दी से क्या होगा यहाँ पे। हम्म, बात करें किसके बारे में, लंबर्ट्स लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन, है ना। तो अब देखो आपको पता है कि लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन की अगर हम लोग बात करें तो लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन की गाइस यहाँ पे दो हमारे पास में क्या निकल के आते हैं, लॉज निकल के आते हैं, ठीक है। एक हमारे पास में लॉ निकल के आता है law of inverse square, law of inverse square, और दूसरा निकल के आता है हमारे पास में लंबर्ट्स लॉ, ठीक है। लंबर्ट्स लॉ, ये हमारे पास में क्या आता है, लंबर्ट्स लॉ, ठीक है। यहाँ पे जो है आपके दो जो नियम है निकल के आते हैं, ठीक है। अब देखो लंबर्ट्स लॉ है ना। अब यहाँ पे जो ऑप्शन है, ऑप्शन में आप लोग ढूंढ रहे होंगे कि यहाँ पे जो हमारा इल्यूमिनेशन है कॉस थीटा के प्रोपोर्शनल होता है और जो डिस्टेंस है डी के डायरेक्टली स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन कहीं भी तुमको कॉस थीटा यहाँ पे तुमको नजर नहीं आएगा, ठीक है। कॉस थीटा कहीं नजर नहीं आएगा। चलो अब देखो इस क्वेश्चन में यहाँ पे क्या खेला खेला गया है, देखो यहाँ पे ना, मैं तुमको पूरा एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे let it be point P है ना, तो पॉइंट पी पे हमारे पास में जो इल्यूमिनेशन होगा वो क्या होगा, वन अपॉन are square है ना, that is ये है ना, one upon R square into cos theta. ये आप लोगों ने पढ़ के रखा है ना, ये आप लोगों ने पढ़ के रखा है, है ना। नाउ अब यहाँ पे जो हमारे पास में आर है गाइस, है ना, ये आर यहाँ पे हाइपोटेन्यूज, इसका वैल्यू निकालिए। तो ये जो आर का वैल्यू यहाँ पे क्या होगा, नथिंग बट कॉस थीटा हमारा क्या होगा, कॉस थीटा होगा आपका एच अपॉन are होगा, होगा कि नहीं होगा ना। तो यहाँ पे जो आर है, आर का वैल्यू कितना आ गया हमारे पास में, एच अपॉन कॉस थीटा आ गया है ना। अब ये जो आर का वैल्यू निकला यहाँ पे एच अपॉन कॉस थीटा, इसको यहाँ पे रख दीजिएगा, तो रख देंगे तो कितना आ गया, I upon H square into cos square cube आ गया कि नहीं आ गया, ठीक है। तो ये किसके प्रोपोर्शनल निकल के आ गया हमारे पास में, cos square theta cos cube के प्रोपोर्शनल निकल के आ गया। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से, मजा आया, पहले क्वेश्चन बहुत अच्छा था, ठीक है। <clears throat> आगे चलेंगे यहाँ पे, which of the following electric discharge lamp give highest lumen per watt. सभी लोग बताएंगे यहाँ पे ऐसा कौन सा लैम्प, सॉरी not lamp है, यहाँ पे ऐसा कौन सा लैंप है गाइस जो आपको ल्यूमेन पर वॉट है ना, यानी कि सबसे ज्यादा यहाँ पे ल्यूमेन पर वॉट आपको देगा। बताएंगे फटाफट से गाइस सभी लोग। चलो बताएंगे गाइस जल्दी से क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग बताएंगे।
अब देखो अगले क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे आपके पास में जो हमारे पास में लैंप है ना, तो लैंप में जो सबसे अच्छा लैंप माना जाता है कौन सा माना जाता है, सोडियम वेपर लैंप माना जाता है, क्योंकि सोडियम वेपर लैंप में लगभग आपके जो ल्यूमेन होते हैं वो कितने होते हैं आपके 200 होते हैं ना। और यहाँ पे लगभग जो हमारे पास नियॉन लैंप है ये 15 से 30 इसमें ल्यूमेन होते हैं और इसमें लगभग 40 जो नियॉन आपके जो ल्यूमेन है वो पाए जाते हैं। तो जो सोडियम वेपर लैंप है आपका ये सबसे अच्छा ल्यूमेन पर वॉट में माना जाता है। The function of choke in a fluorescent tube circuit, बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन सभी लोग। चलो सभी लोग जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट ऑप्शन अगले क्वेश्चन का। हम्म bit fast guys, bit fast, क्या होगा the function of the choke in a fluorescent tube circuit is, बताएंगे गाइस फटाफट से। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जितने भी आपके फ्लोरोसेंट यहाँ पे हमारे पास में ट्यूब होते हैं, इन सब में क्या यूज होता है दोस्तों, आपके पास में जो चोक कोयल है यहाँ पे इन सब में आपका जो चोक कोयल यूज होता है ना, ये सभी हम लोग जानते हैं। तो इसका जो बेसिकली फंक्शन होता है गाइस, क्या होता है गाइस देखिए है ना, it provide the voltage, it provide provide voltage, it provide voltage for ionization of atom, ionization of atom. तो जितने भी हमारे पास में यहाँ पे एटम्स होते हैं ना, तो आयोनाइजेशन ऑफ एटम, एटम के आयोनाइजेशन के लिए यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, आपका uh, जो यहाँ पे वोल्टेज है प्रोड्यूस किया जाता है, जिससे क्या होता है आपका यहाँ पे आर्क इनिशिएट होता है और साथ साथ में क्या होता है आपका जो आर्क है गाइज, आपका आर्क यहाँ पे स्टेबलाइज भी होता है। तो यहाँ पे बेसिकली जो हमारा चोक है, चोक क्या कहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे फंक्शन प्ले करता है, ठीक है। सर झारखंड JE के लिए सफिशिएंट होगा, जनरल इंजीनियरिंग के लिए मोर देन सफिशिएंट होगा बेटा। चलो, electric power of illuminance in a locomotive provided by, तो जो हमारे लोकोमोटिव्स होते हैं गाइस, लोकोमोटिव्स में आपका जो इल्यूमिनेशन है यहाँ पे किससे प्रोवाइड किया जाता है, बताएंगे फटाफट से। चलो देवसेना है ना, चलो बाहुबली को लेके आओ जल्दी से यहाँ पे, and do please do like and share, सभी लोग यहाँ पे फटाफट से मेरे सतरंगी लाइक कर देंगे। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें किसके बाद में, लोकोमोटिव्स के बारे में, तो जो जितने भी हमारे पास में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव होते हैं, वैसे इनमें सेल्फ आपका इल्यूमिनेंस होता है ना, यहाँ पे जनरली क्या होता है आपका सेल्फ इल्यूमिनेंस आपका होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे जो हमारे पास में स्मॉल टर्बो जनरेटर होते हैं इनको यहाँ पे ल्यूमिनेंस के लिए यूज किया जाता है। आगे चलेंगे, आर्क लैंप ऑपरेटेड एट, हमारे पास में जो आर्क लैंप होते हैं ना यहाँ पे किस पे ऑपरेट होंगे, low lagging power factor, high lagging power factor या कुछ और ना, चलो बताएंगे। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, टाइम से आया करो। अगला क्वेश्चन क्या होगा जल्दी से बताएंगे दोस्तों। लो यहाँ पे क्या होगा आर्क लैंप का, देखो अब यहाँ पे अगर इस वाले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे जितने भी आर्क टाइप के लैंप होते हैं ना, आर्क लैंप, तो यहाँ पे हमारे पास में जो करंट होता है, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आर्क के लिए कितना चाहिए होगा तुमको, करंट चाहिए होगा चचा, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या होगा मेरे लाल, यहाँ पे जो आपका करंट है, ये करंट कैसा होता है, मोस्ट ऑफ द यहाँ पे जो आर्क लैंप है कैसे होते हैं आपके इंडक्टिव लोड में होते हैं। तो करंट का जो नेचर है वो कैसा होता है गाइस आपका, हाईली लैगिंग। कैसा होता है गाइस आपका, हाईली लैगिंग। तो हाईली लैगिंग का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जो पावर फैक्टर एंगल होगा, पावर फैक्टर एंगल आपका ज्यादा होगा, और पावर फैक्टर एंगल आपका ज्यादा होगा तो पावर फैक्टर क्या होगा आपका, डिक्रीज होगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, लो लैगिंग पावर फैक्टर, ठीक है। चलो आगे चलेंगे और अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे सभी लोग यहाँ पे। चलो चीकू, हम्म, चीकू से बोलो बल्लेबाजी अच्छे करा है ना, नहीं तो अनुष्का भाभी है ना खाना नहीं देंगी घर में। तो बढ़िया, यहाँ पे देखो सुजाता, शुभम, राहुल, अंकिता, श्वेता एंड सभी लोग यहाँ पे गर्दा उड़ाते जा रहे हैं आप लोग। अगला प्रश्न हमारे पास में, which of the following equipment has a lowest power, lower power factor, बताएंगे। अब देखो अभी अभी तो बताए थे आपको, है ना, अभी अभी जस्ट आपको बताया है। हम्म, तो अब देखो इसका क्वेश्चन आंसर तो अभी मैंने आपको बताया, that is a arc lamp, है ना। अब गलती से भी यहाँ पे इंडक्शन मोटर मत लगा देना, है ना। मैं मानता हूँ कि यहाँ पे इसका जो नो लोड पावर फैक्टर होता है ना, नो लोड, तो नो लोड पे पावर फैक्टर कितना होता है आपका, 0.2 से लेके 0.3 होता है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है आपका, यहाँ पे लिखा है आपका फुल्ली लोडेड। तो फुल्ली लोडेड का जो हमारा पावर फैक्टर कितना होता है गाइस आपका, 0.8 से लेके कितना होता है आपका, 0.85 के बीच में होता है आपका, ठीक है। तो ऑप्शन कितना हो गया हमारा, आर्क लैंप हो गया। चलो अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे। The colour of light emitted by the sodium vapour lamp discharge when glowing stability steadily, sorry. चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन अगले प्रश्न का। हम्म, जल्दी से बताएंगे दोस्तों, यार इसको थोड़ा सा ना मैं सीधा कर दूं, ओके। चलो bit fast guys, bit fast. The colour of light emitted by the sodium vapour lamp. अब देखो जो सोडियम वेपर लैंप होते हैं जनरली इनमें जो लाइट का पैटर्न है वो गाइस कैसा होता है हमारा, मोनोक्रोमैटिक लाइट होता है। कौन सा होता है गाइस आपका, मोनोक्रोमैटिक, यहाँ पे जो लाइट्स है इसमें पाई जाती है, ठीक है। तो मोनोक्रोमैटिक लाइट का यहाँ पे जो है पैटर्न इसमें पाया जाता है, और इसका जो कलर होता है वो कैसा होता है गाइस आपका, येलो येलो है ना, येलो कलर का होता है, नॉट पिंकी पिंकी। कौन सा होता है गाइस आपका, yellow yellow. The inner surface of a fluorescent tube is coated with a fluorescent material which, बताएंगे फटाफट से, ये भी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे, है ना। बात किसकी की जा रही है गाइस, यहाँ पे इनर सरफेस के बारे में बात की जा रही है। सभी लोग जल्दी से बताएंगे, बिट फास्ट, जल्दी से गाइस। देखो अगर यहाँ पे हम बात करें किसके बारे में, जो फ्लोरोसेंट ट्यूब है ना, तो यहाँ पे इसकी जो इनर कोटिंग होती है गाइस ये किसकी होती है सबसे पहले बताइए। तो देखो यहाँ पे जो कोटिंग यूज की जाती है, कोटिंग के लिए मटेरियल क्या यूज किया जाता है आपका, जो फॉस्फर मटेरियल होता है आपको यूज किया जाता है आपका, ठीक है।
तो फॉस्फोरस मटेरियल को यहाँ पे यूज़ किया जाता है किसके लिए, कोटिंग के लिए। किसके लिए यूज़ किया जाता है दोस्तों, यहाँ पे कोटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। जो कि यहाँ पे क्या करता है, जितने भी अल्ट्रावायलेट रेज होती है ना, और यहाँ पे इनको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, और जो आपकी विजिबल रेज होती है उसको क्या करता है, ये रेडिएट करता है। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा हमारा, option is the right option. Which of the following surface has the lowest reflection factor for the white light? बताएंगे यहाँ पे व्हाइट लाइट के लिए यहाँ पे कौन सा सबसे रिफ्लेक्शन जो फैक्टर है कम प्रोड्यूस करेगा, सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलो बिट फास्ट बिट फास्ट जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट ऑप्शन। सभी लोग यहाँ पे कौन सा होगा गाइज, रिफ्लेक्शन फैक्टर किसके लिए कम होगा। देखो अगर हम बात करें यहाँ पे फैक्टर की, है ना, तो यहाँ पे हमारे पास में जो आपका रिफ्लेक्शन फैक्टर होता है ना, तो रिफ्लेक्शन फैक्टर होता क्या है आपका, नथिंग बट रिफ्लेक्टेड लाइट। क्या होता है गाइज आपका, रिफ्लेक्टेड लाइट डिवाइडेड बाय क्या होता है आपका, इंसिडेंट लाइट, है ना। डिवाइडेड बाय क्या होता है गाइज आपका, incident light, and not accident, incident, पगले, इंसिडेंट लाइट, है ना। तो अब देखो यहाँ पे ये जो आपका यहाँ पे रिफ्लेक्शन है सबसे कम किस में होता है हमारा, जो ब्लू कर्टन्स होते हैं ना, आपने देखा भी होगा कि ब्लू कर्टन्स में ब्लू कलर में आपका जो यहाँ पे रिफ्लेक्शन है वो क्या होता है, सबसे कम होता है। तो किसके लिए कम होगा सबसे, ये जो ब्लू है आपका, ब्लू के लिए सबसे कम होगा हमारा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से। In a designing lighting scheme utilisation factor is used, ठीक है, बिल्कुल होता है यूटिलाइजेशन फैक्टर, है ना, तभी तो यहाँ पे सारे फैक्टर्स अपन डिसाइड करते हैं, कॉस्टिंग और आपका एस्टिमेशन सारी चीज़ें। इट इज डिफाइंड एज, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे सीधे देखो डेफिनेशन पे क्वेश्चन आया ना, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं, बस यहाँ पे गर्दा उड़ा दो तुम लोग। तो यहाँ पे आ, सभी लोग गर्दा उड़ा रहे हैं, देखो निशा ने गर्दा उड़ा दिया ना, कौशिक जी ने गर्दा उड़ा दिया, राहुल तो राहुल ही है ना, आ, इसके तो क्या कहने, धर्मराज, अंकित, आ, सभी लोगों ने गर्दा उड़ाया। देखो अब यहाँ पे जो हमारा यूटिलाइजेशन फैक्टर होता है, यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या होता है, nothing but total lumen utilise होना वर्किंग प्लेन, यानी कि यहाँ पे हमारा जो ल्यूमेन क्या होता है, नथिंग बट आपकी रेडिएट लाइट यानी कि फ्लक्स। तो जो आपका वर्किंग प्लेन है ना, लाइट जैसे यहाँ पे मान लीजिए ये हमारे पास क्या है, बल्ब है आपका है, और ये वर्किंग प्लेन है आपका, ठीक है, divided by total lumen radiated by the lamp, यानी कि यहाँ से कितना निकला और ये जो सरफेस है सरफेस के ऊपर कितना प्राप्त हुआ आपका, ठीक है, इसी को अपन क्या बोलते हैं, यूटिलाइजेशन फैक्टर बोलते हैं। हाँ, earth wiring is connected to, बताएंगे फटाफट से हमारी जो अर्थ वायरिंग है दोस्तों, अर्थ वायरिंग यहाँ पे किसमें कनेक्ट होगी, सभी लोग बताएंगे। अब ये मत कहना कि सर ये हमको नहीं पता है ना, अगर तुमको नहीं पता है तो बस तुम लोग यहाँ पे कुट जाओगे। देखो बेसिकली यहाँ पे ना आ, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, यहाँ पे एक चीज याद रखना कि ल्यूमेन के बारे में पूछा जा सकता है ना कि व्हाट इज ल्यूमेन. जहां तक मुझे लगता है ना इस बार एक क्वेश्चन आ सकता है कि व्हाट इज ल्यूमेन. तो बेसिकली ल्यूमेन मेजर क्या करता है ना, so it measure It is measure, it is measure brightness, है ना, इट इज मेजर ब्राइटनेस। तो हमारे पास में जो ब्राइटनेस होती है गाइस आपका, ब्राइटनेस को क्या करता है गाइस, ये मेजर करता है, ठीक है। ये याद रखना कि यहाँ पे क्या काम करता है, ल्यूमेन का मतलब क्या होता है। तो जितने भी आपके लाइट बल्ब या फिर हमारे पास में जो सोर्स होते हैं तो उसको ये क्या करता है, मेजर करता है। Earth wire is connected to, भाई ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है काफ़ी, है ना, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत तो है नहीं है। अगर किसी ने गलत आंसर दिया तो सोचे रहना। चलो बिल्कुल ठीक आंसर दिया सभी लोगों ने। तो जो हमारा अर्थ वायर होता है तो कहाँ पे कनेक्ट करते हैं हम, जो ग्राउंड है ग्राउंड से कनेक्ट करते हैं। Another name of neutral earthing is, है ना, very very important. Another name of neutral earthing is, question आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा आपका। सभी लोग बताएंगे यहाँ पे न्यूट्रल अर्थिंग का जो दूसरा नाम है, दूसरा नाम क्या होता है। हम्म जल्दी से बताएंगे गाइस सभी लोग। अब देखो यहाँ पे जितने भी हमारे पास में कनेक्शंस होते हैं ना, तो जितने भी हमारे पास में जैसे जनरेटर हो गया, अल्टरनेटर हो गया ना, तो सब में अब यहाँ पे क्या करते हैं हम जो, अरे अरे कहाँ वायर जो मेरा रह जाता है ना, तो जैसे हमारे पास में जनरेटर हो गया हमारा, जनरेटर के साथ साथ में क्या होगा गाइज आपका ट्रांसफार्मर हो गया हमारे पास में, है ना, मोटर हो गया। तो आप सब लोगों को पता है कि यहाँ पे अपन क्या प्रोवाइड कराते हैं, जो न्यूट्रल अर्थ कनेक्शन है न्यूट्रल को अपन यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं। तो इसी का जो दूसरा नाम है इसे अपन क्या बोलते हैं गाइस, सिस्टम अर्थिंग के नाम से यहाँ पे इसको जाना जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने दिया बहुत सही दिया बेटा। डायरेक्ट अर्थिंग इनडायरेक्ट अर्थिंग एक अलग चीज हो गया आपका, है ना। डायरेक्ट अर्थिंग बोलते तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास में, सॉलिड हो गया आपका ना, सॉलिडली ग्राउंडेड हो गया। अब डिफरेंट डिफरेंट मोटर्स में डिफरेंट डिफरेंट ग्राउंडिंग यूज करते हैं, वो एक अलग चीज हो गई यहाँ पे, है ना। यहाँ पे क्या पूछा कि न्यूट्रल ग्राउंडिंग, तो न्यूट्रल ग्राउंडिंग तो सब में हम प्रोवाइड ही कराते हैं। ओके चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे। वाइल एस्टिमेट ओवरहेड लाइंस, ठीक है, if the number of poles is required 15 और 14 sorry, then what is the estimate number of the earth sets are required. बताएंगे फटाफट से कितने अर्थ सेट यहाँ पे रिक्वायर्ड होंगे, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। देख रहे हैं ना, क्या बात है ना, तुम लोगों के अरमान बहुत मतलब खुल खुल के सामने आ रहे हैं। चलो अब देखो यहाँ पे तो अर्जित ने ऑप्शन यहाँ पे सी बताया है। देखो अगर हम बात करें एज पर लॉ, है ना, एज पर लॉ, तो as per law, as per law, तो यहाँ पे और बी I S के अकॉर्डिंग तो जितने भी हमारे पास यहाँ पे रिक्वायर्ड पोल्स होते हैं ना, तो इसको अपन दो में डिवाइड करते हैं ना। यहाँ पे अपने को क्या चाहिए होता है, दो तो चाहिए होते हैं गाइस आपको अर्थ अर्थ सेट चाहिए होते हैं गाइस, और दो चाहिए होते हैं हमको यहाँ पे न्यूट्रल चाहिए होते हैं आपके, है ना। दो क्या चाहिए होते हैं आपको यहाँ पे न्यूट्रल, तो टोटल कितना आ गया हमारे पास में, टोटल गाइस आपका यहाँ पे चार निकल के आ गया, ठीक है। तो राइट कितना हो जाएगा हमारे पास में, option B is the right option, याद रखना। ओके चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। हम्म बहुत अच्छे। If the connected light load is a house 3000 watt and the power sorry power sub circuit is 600 6000 watt, then what is the number of sub circuit is required. क्या होगा बताएंगे फटाफट से यहाँ पे। सर रियली वाली टेबल, रिले वाली टेबल नहीं दी, कोई बात नहीं ना, एस एस सी ये अभी is not a over, तुमको मैं पक्का दे दूंगा। तुमको मैंने बोला था ना पिंक कर देना, तुम सुनते नहीं हो ना।
चलो अब बताएंगे फटाफट से क्या होगा, जल्दी से बताएंगे दोस्तों। चलो अब देखो इस तरीके का कभी तुम्हारे पास क्वेश्चन आ जाए ना, इस तरीके का कभी भी तुम्हारे पास क्वेश्चन आ जाए तो देखो यहाँ पे हम जो नंबर ऑफ सब सर्किट की रिक्वायरमेंट है ये कैसे निकालते हैं ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका sub circuit connected load, sub circuit connected load, ठीक है, सब सर्किट कनेक्टेड लोड। तो यहाँ पे जो हमारा सब सर्किट है इस पे कितना लोड कनेक्ट है आपका, उसके बाद यहाँ पे डिवाइड कर दीजिएगा टोटल कनेक्टेड लोड है ना, यानी कि हमारे पास में जो कनेक्टेड लोड है उसको है ना, that is the house connected load, connected load, और जिसे अपन क्या बोलते हैं हाउस लोड भी बोलते हैं ना, एच एल लिख देता हूँ बीच में, ब्रैकेट में लिख दिया। तो यहाँ पे देखो कितना हो गया ये, ये हमारा हो गया 6000 हो गया, डिवाइड कर दीजिए किससे, 3000 से डिवाइड कर दीजिएगा, कितना निकल के आ गया हमारे पास में, दो निकल के आ गया। तो राइट ऑप्शन कितना आ गया हमारे पास में, option is the two option, ठीक है। तो नंबर ऑफ सब सर्किट अब निकालना हुआ मेरे यहाँ पे हाथ का मैल। चलो बताएंगे फटाफट से, डैश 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 आए हाय, तो यहाँ पे क्या होगा, आए हाय, तो यहाँ पे earthing is the best form of earthing and is very cheap in cost, सबसे सस्ती और सबसे यहाँ पे टिकाऊ क्या होगा, है ना, टिकाऊ, पैसा बोलता है बेटा। ए फोर चलो रसगुल्ला खाते हैं, हम्म, अच्छा वो अभी तुमको मारेगा अच्छे से। <clears throat> आ, बताएंगे फटाफट से क्या होगा गाइस, चलो जल्दी से है ना, एकदम डिशुम डिशुम करके है ना। चलो यहाँ पे बताओ तो फटाफट से, मुक्का तो मारो इसको है ना, और SSC JE को सीधा पार लगा दो। एडमिट कार्ड आ गया है तुम्हारा चाचा, एडमिट कार्ड आ गया है ना, ज्यादा मजे में मत रहो। बताएंगे फटाफट से अगले आंसर क्या होगा। देखो अब यहाँ पे अगर हम बात करें किसके बारे में, तो यहाँ पे जो हमारी मोस्ट इकोनॉमिक होता है, अगर आपने जैसे कभी कभी अगर जैसे आपने देखा भी होगा ना, अगर आप गए होंगे जैसे ट्रांसफार्मर या कुछ भी है ना, तो यहाँ पे हम एक मोस्ट इकोनॉमिक यहाँ पे अर्थिंग देते हैं, वो देते हैं किसके थ्रू, पाइप के थ्रू है ना, लाइक this है ना, इस तरीके से आपने देखा होगा ना। तो यहाँ पे जनरली जो ये अर्थिंग होती है वो किसके थ्रू होती है, हमारी जो स्टील पाइपलाइन होती है, स्टील पाइप के थ्रू यहाँ पे अर्थिंग दी जाती है ना। ये अर्थिंग सबसे टिकाऊ होती है, सबसे सस्ती होती है और सबसे अच्छी होती है कि यहाँ पे बेस्ट प्रिकॉशन प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास में, पाइप है ना, pipe earthing is the best form of earthing and it is a very cheap in a cost, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा कुछ तुमको करना नहीं पड़ता है। चलो बताएंगे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। The maximum number of socket outlet allowed पर, क्या है आपका आउटलेट अलाउटेड पर पावर सर्किट, बताएंगे फटाफट से क्या होगा, बिट फास्ट गाइस, हम्म जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा। तो यहाँ पे एक सब सर्किट में कितने आउटलेट कनेक्ट कर सकते हैं, बताएंगे जल्दी से। एक सब सर्किट में कितने आउटलेट, एक सब सर्किट में है ना, बोर्ड देखा है ना, सब सर्किट देखा है, मिस्त्री के यहाँ पे जाते हो ना, उसे कहते हो कि पंखा भर दो, मोटर भर दो, है ना, और वो तुमको चूना लगा देता है यहाँ पे। तो अब देखो यहाँ पे हमारे पास में जो वन सब सर्किट है दोस्तों, है ना, वन सब सर्किट। तो वन सब सर्किट में गाइस यहाँ पे बेसिकली हम आ, कितने जो है आउटलेट निकाल सकते हैं गाइस, यहाँ पे दो आउटलेट निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कितने आउटलेट्स अलाउड होते हैं गाइस आपके, अब निकालने को फिर तुम चाहे जितने निकाल दो, है ना। और यहाँ पे पावर जो होती है इसको भी याद रखना, मैक्सिमम पावर कितनी होती है आपकी 3000 वॉट तक की यहाँ पे जो मैक्सिमम पावर इसको आप कनेक्ट करा सकते हो, ठीक है। अकॉर्डिंग टू तो लो हमारा यही कहता है। अब यहाँ पे तुम कहोगे सर हम चार करेंगे ना, अरे तो क्या मोदी जी थोड़ी ना तुमको रोकने आ रहे हैं ना, लगा दो यहाँ पे ना, केजरीवाल रोकने आ रहे हैं, तुम चार का यहाँ पे बीस सॉकेट लगा लो, बीस आउटलेट लगा लो। चलो बढ़िया, सभी लोगों ने वैसे यहाँ पे अच्छा आंसर दिया, आप लोग काफी अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। चलो बताइए यहाँ पे the highest rating of triple pole with neutral TPN MCB. अब देखो इस वाले क्वेश्चन का कुछ नहीं हो सकता है ना, मतलब कुछ लोग होते हैं ना, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, अरे भैया तो कहने तो है ना, लोगों का तो काम ही कहना, एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो, that's it है ना, अपना काम बनना चाहिए, that's it है ना। दूसरों की इतनी सुनेंगे तो कैसे काम चलेगा, तुम्हारा काम बन गया ना, तुम्हारी चीज़ें हो गई ना, वो ज़्यादा मैटर करता है ना। लोग क्या कह रहे हैं ना वो ज़्यादा मैटर नहीं करता, ठीक है। चलो तो यहाँ पे घुमा के मारो मुक्का, इसमें क्या होगा। अब देखो यहाँ पे हमारे पास में जितने भी आपके यहाँ पे T P N M C B होते हैं, अगर आप मार्केट में जाओगे तो इसकी जो रेंज होती है जनरली 60 से लेके कितना होता है आपका, 60 से लेके 65 के बीच में इसकी जो रेंज है आपकी अवेलेबल आपको मिल जाती है। तो इन बिटवीन कितना आ जाएगा हमारे पास में, 63 आ जाएगा। चलो as per recommendation of Indian standard है ना, तो हमारे पास में जो I S rule है that is the Indian standard, the maximum number of point of a lightning fan of a five ampere outlets that can be connected. बताएंगे फटाफट से क्या होगा, फाइव एम्पियर है ना, फाइव एम्पियर के लिए सभी लोग बताएंगे जल्दी से, फाइव एम्पियर के लिए क्या होगा गाइस, जल्दी से बताएंगे। और इस रोग की सबसे दवा अच्छी क्या है बेटा, इस रोग की सबसे अच्छी दवा क्या है, डिशुम, डिशुम है ना, मुक्का मारो और जिंदगी आराम से जियो। चलो यहाँ पे ना क्या बात है ना, शर्मा जी ने यहाँ पे गर्दा उड़ा दिया है। तो देखो यहाँ पे फाइव एम्पियर के लिए जो हम मैक्सिमम सॉकेट निकाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू I S rule, वो कितने निकाल सकते हैं गाइज, यहाँ पे टेन निकाल सकते हो, ठीक है। The minimum size of a copper to be use as an earth electrode must be. तो देखो यहाँ पे अगेन आपका जो डेटाबेस क्वेश्चन है, अगेन यहाँ पे जो क्वेश्चन कैसा है गाइस, डेटा बेस क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखो ये जो डेटाबेस क्वेश्चन है यहाँ पे इसका आंसर क्या है, 25 mm into one point six centimetre, ठीक है। तो ये हमारी बेसिकली क्या होते हैं गाइस, यहाँ पे इसके डायमेंशंस होते हैं। चलो आगे चलेंगे और देखेंगे यहाँ पे अगला question, which of the following factor influence earth resistance. Earth resistance को बेटा यहाँ पे कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो यहाँ पे इन्फ्लुएंस करेंगे, बताओ फटाफट से यहाँ पे कौन इन्फ्लुएंस करेगा। बहुत अच्छे, शाबाश। <laughs> चलो इसी तरीके से SSC JE में तुमको मुक्का मार के आना ना, एडमिट कार्ड आ गया ना तुम लोगों का। और कुछ लोग परेशान मत होना कि सर अभी हमरा नहीं आया, सब रीजन का एक साथ साथ नहीं आता है बेटा, सब रीजन का एक एक करके आता है ना, थोड़ा तसल्ली रखो है ना, धक्का मुक्की नहीं करने का, सबको नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे देखो प्रियंका, सनवी, रसगुल्ला, और यहाँ पे सुचि, धर्मराज, अंकित सभी ने गर्दा उड़ाया बेटा। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, हाँ तो यहाँ पे अगर हम बात करें देखो टेम्परेचर, तो टेम्परेचर आपको पता है कि टेम्परेचर के साथ में मेरा जन्म जन्म का रिश्ता है ना, तो कितना होता है R T equal to R naught one plus alpha T, alpha delta T है ना। ये क्या बोलता है, ये आ, ये जीवन छूटे पर तेरा साथ ना छूटे, है ना, वो वाला हिसाब किताब है, ठीक है। और जो मॉइस्चर है गाइस, मॉइस्चर पे डिपेंड करेगा because just because of electro sorry electron की जो मैकेनिज्म है, डेप्थ, जैसे जैसे हमारा डेप्थ बढ़ता जाएगा, है ना, जैसे जैसे हमारा डेप्थ बढ़ता जाता है वैसे वैसे क्या होता है गाइस यहाँ पे, वैसे वैसे क्या होता जाता है आपका रेजिस्टेंस हमारा घटता जाता है, ठीक है। तो इस पे भी डिपेंड करेगा। क्वालिटी ऑफ कोल, बिल्कुल यहाँ पे हमारे पास में क्या है आपका मीडियम है, तो इसके ऊपर ये डिपेंड करेगा। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा D. Which of the following is not an important outcome of estimation? यहाँ पे कौन सा है हमारा जो एस्टिमेशन का इंपॉर्टेंट आउटकम नहीं है ना, कॉमन सेंस। बेटा किसका क्वेश्चन है आपका, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी कॉमन सेंस है इसका आंसर दे दोगे, I knew I knew it, है ना, यहाँ पे गुर्दा उड़ा दोगे तुम लोग, ठीक है। सर यूईटी का सारा क्वेश्चंस रट्टा मार लिए हैं, इतना क्वेश्चन काफी है बेटा, मोर देन सफिशिएंट है ना पाजी, मोर देन सफिशिएंट है। बस थोड़े से जो नोट्स है ना मैंने यूट्यूब पर ही दे रखे हैं, बस उनको एक दो बार रिवाइज कर लियो। हाँ चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा अगले क्वेश्चन का आंसर सभी लोग। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है गाइस। हम्म देखो यहाँ पे क्या लिखा है, इंपॉर्टेंट आउटकम ऑफ एस्टिमेशन, है ना। अब जैसे तुमने कोई फैक्ट्री लगाया यहाँ पे, है ना, जैसे मान लो धर्मराज ने फैक्ट्री लगाया और यहाँ पे तुम सब लोग एस्टिमेशन के लिए गए, तो एस्टिमेशन सारी चीजें यहाँ पे बताएगा कि कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा, लेबर, ये सारी चीजें बताएगा, है ना। लेकिन जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम है आपका, है ना, इसके बारे में ये कोई जानकारी नहीं देता आपका, ठीक है। तो इसके बारे में कोई ये जानकारी आपको नहीं देगा और इस नॉट है ना important function of the estimation. चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा <clears throat> अगले क्वेश्चन का option. And please do like and share सभी लोग एक बार फटाफट से, है ना, अगर मजा आ रहा है ना दिल से, अगर दिल से पसंद कर रहे हो तो फटाफट से एक बार यार लाइक कर देंगे। और जो संख्या है ना लाइक्स की, प्लीज लाइक से ज्यादा कर देंगे सभी लोग, है ना, मेरे जिगर के टुकड़ों जल्दी से करेंगे। बढ़िया, तो यहाँ पे देखो मंजू, लता, जॉय, गौरव सभी लोगों ने गर्दा उड़ाया यहाँ पे ना। Earth resistance does not depend on, अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको हम पहले ही बता दिया था ना, तो किस पे डिपेंड नहीं करेगा हमको, nature of soil, neutral earthing, content of iron, salt, connection of the coil. अब देखो यहाँ पे कितना सिंपल सा आंसर है ना। तो अब देखिए यहाँ पे न्यूट्रल जो अर्थिंग है गाइस, इस पे डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि अर्थ है ना, अर्थ का इससे कोई लेना देना नहीं होता ना। जो आप न्यूट्रल आप यहाँ पे दे रहे हो ना, इस वायर से इसका कोई लेना देना नहीं होता आपका, है ना, क्योंकि सॉइल जो है हमारा अर्थ है, इसकी अपनी मैकेनिज्म होता है आपका, ठीक है। तो ये किस पे डिपेंड नहीं करेगा, न्यूट्रल अर्थिंग के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। The pipe electrode use for earthing shall not be less than the minimum length requirement. बताएंगे फटाफट से क्या होगा।
Bit fast guys, bit fast, सभी लोग बताएंगे जल्दी से। तो यहाँ पे सभी लोग है ना गर्दा उड़ाते जा रहे हैं। And please guys do like and share. अब देखो यहाँ पे जो हमारे पाइप इलेक्ट्रोड होते हैं ना, जो यहाँ पे इलेक्ट्रोड्स के लिए यूज़ किए जाते हैं, अगर अकॉर्डिंग टू आईएस रूल देखा जाए यहाँ पे, तो ये कितना नहीं होना चाहिए गाइस आपका, ये 2.5 से आपका ये कम नहीं होना चाहिए, 2.5 metre. Earthing is required to protect the apparatus, equipment, machine etcetera. बताएंगे फटाफट से यहाँ पे। हम्म, इस क्वेश्चन का आंसर प्लीज ध्यान से देना ना, प्लीज ध्यान से इस क्वेश्चन का आंसर देना, क्योंकि तुम लोग यहाँ पे गलत कर सकते हो, गलत कर सकते हो, हंड्रेड एंड वन परसेंट गलत कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अर्थिंग, अर्थिंग की बात की जा रही है ना, अर्थिंग नॉट न्यूट्रल, अर्थिंग की बात की जा रही है। उड़ा लिया गर्दा, नहीं रहा गया तुम लोगों से, है ना। <laughs> नहीं नहीं ऐसा नहीं करना है ना, कंप्यूटर नहीं फोड़ना है, सिर्फ एग्जाम को फोड़ कर आई हो। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें इसके बारे में, अर्थिंग के बारे में ना, तो अर्थिंग यहाँ पे हम किस लिए प्रोवाइड कराते हैं? Earthing not is for the excessive current, और यहाँ पे हमारा जो शॉर्ट सर्किट करंट है इन सब के लिए अर्थिंग नहीं होता है। अर्थिंग यहाँ पे सिंपल साधारण किसके लिए यूज़ किया जाता है गाइज आपका जो लीकेज होता है हमारा, लीकेज करंट को बाईपास कराने के लिए हमेशा क्या करते हैं यहाँ पे जो अर्थिंग है, अर्थिंग को प्रोवाइड कराते हैं। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा गाइज आपका, लीकेज करंट हो जाएगा, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। हम्म, आगे चलेंगे गाइज यहाँ पे glare is caused due to, बताएंगे फटाफट से हमारा जो ग्लेयर है गाइज, ग्लेयर क्या होता है फटाफट से बताएंगे जल्दी से। ग्लेयर बताएंगे फटाफट से यहाँ पे। देखो अगर मैं अगर तुम लोगों से यहाँ पे बात करूँ कि जो ग्लेयर है गाइज, यहाँ पे ग्लेयर हमारा क्या होता है ना, तो यहाँ पे देखो बेसिकली जो आंखों की रेटिना होता है ना, आंखों की रेटिना, तो यहाँ पे जब बहुत ज़्यादा लाइट पड़ती है ना, बहुत ज़्यादा लाइट पड़ती है, तो यहाँ पे होता क्या है गाइज, यहाँ पे क्या होता है गाइज, सो बेसिकली ये क्या होता है आपके पास में, अरे यार, so basically they are the visual sensation, ठीक है। ये क्या होता है guys, they are the visual sensation, they are the visual sensation caused by, caused by over light, है ना, ओवर लाइट और ओवर ब्राइटनेस। तो इसी को ही अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे जो है ग्लेयर बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी ऑप्शन डी दोनों ही ठीक है। तो हमारे पास में कितना हो जाएगा आपके पास में ऑप्शन सी है, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास में ऑप्शन बी, यानी कि both of C and D. चलो अगले क्वेश्चन में चलेंगे फटाफट से गाइस। अगला क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे सभी लोग। आ, सर आपका आशीर्वाद चाहिए गुरुजी। बिल्कुल अब है ना, भगवान से हम तो यही दुआ मनाते हैं ना कि तुम सब लोगों के लिए आशीर्वाद है, और प्रार्थना करूंगा ईश्वर से कि तुम लोगों की जो मेहनत है वो रंग लेके आए और तुम लोग यहाँ पे सफल होके आए, है ना। I always love you guys, है ना, लव यू एवरीवन। चलो जल्दी से बताएंगे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, बिट फास्ट गाइज जल्दी से बताएंगे।
हम्म, अब देखो यहाँ पे हमारे पास में जितने भी इनकंडेंसेंट लैंप होते हैं ना, जितने भी तुम्हारे पास में इनकंडेंसेंट लैंप होते हैं ना, तो अब यहाँ पे जो हमारा आ, क्या होता है कि which of the following series element is preferable है ना। तो देखो अपन लोग यहाँ पे करते क्या है कि यहाँ पे हम एक इंडक्टर लेते हैं, क्या लेते हैं हम यहाँ पे एक इंडक्टर लेते हैं, और इंडक्टर यहाँ पे क्या कराता है, हमारा जो वोल्टेज है वोल्टेज को डिक्रीज कराता है, एंड ऑल्सो यहाँ पे जो इंडक्टर है इंडक्टर पावर फैक्टर को क्या कराता है आपका डिक्रीज कराता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन क्या यूज करते हैं, जो प्योर इंडक्टर होता है गाइस, प्योर इंडक्टर को यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है। ठीक है धर्मराज जी, बढ़िया, प्योर इंडक्टर को अपन यहाँ पे यूज करते हैं। In a fluorescent tube, fluorescent tube circuit high voltage surge produce by, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे high voltage surge is produce by, बताएंगे फटाफट से क्या होगा हमारा राइट ऑप्शन। वैसे ये वाला क्वेश्चन मैं करा चुका आपको ऑलरेडी। अब यहाँ पे no need of much more explanation है ना, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की दोबारा जरूरत नहीं है। तो I already told you कि यहाँ पे जो हमारा चोक होता है, चोक का फंक्शन होता है। The colour, the colour of the light given out by the sodium vapour discharge lamp, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया ना, uh, छोड़ दो इसको। The domestic load that as a unity power factor, बताइए हमारा जो डोमेस्टिक लोड होता है इसमें कौन सा ऐसा यहाँ पे लोड होता है जिसका पावर फैक्टर आपका यूनिटी होता है ना। सभी लोग बताएंगे यहाँ पे ऐसा कौन सा लोड होता है जिसका पावर फैक्टर यहाँ पे यूनिटी होता है। एवरीवन एवरीवन गाइस, सभी लोग बताएंगे यहाँ पे। देखो अब यहाँ पे अगर हम बात करें डोमेस्टिक लोड की, है ना, किसकी बात करें गाइस यहाँ पे डोमेस्टिक लोड की अगर हम लोग बात करें, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करूं डोमेस्टिक लोड की, तो हमारे पास में जो फिलामेंट लैंप होते हैं गाइस, फिलामेंट लैंप कैसे होते हैं, they are the purely resistive. ये कैसे होते हैं guys, they are the purely resistive, है ना। अब रेजिस्टेंस के केस में मास्टर साहब ने तुम्हें क्या बताया था ना, मास्टर साहब ने तुम्हें बताया था कि रेजिस्टेंस के केस में फाई कितना हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। तो फाई अगर जीरो हो गया तो तुम्हारा पावर फैक्टर कितना हो गया आपका, वन हो गया आपका, ठीक है। तो फिलामेंट जो लैंप होते हैं यहाँ पे जनरली कैसा होता है आपका, जो operating power factor that is a unity power factor. In a fluorescent tube the function of the choke primary, बताएंगे फटाफट से क्या होगा ना। वैसे इसका पूरा एक्सप्लेनेशन तो मैं तुम्हें दे ही चुका हूँ, सभी लोग बताएंगे। Bit fast guys, bit fast, सभी लोग बताएंगे गाइस, जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। देखो तो यहाँ पे जो हमारा चोक होता है ना, तो बेसिकली यहाँ पे ये जो आपका कैसे कनेक्टेड होता है, it is connected in series, है ना, it is connected in series. कैसे कनेक्टेड होता है बेटा, सीरीज में कनेक्टेड होता है, it is connected in series, ठीक है। हमारा ये जो है सीरीज में कैसे होता है गाइस, ये सीरीज में आपका कनेक्ट होता है आपका, ठीक है। एंड उसके बाद में ये क्या कराता है आपका, क्या प्रोवाइड कराता है, voltage for the ionization of the gas, voltage for ionization, ionization of gas, ठीक है।
तो यहाँ पे गैस के आयोनाइजेशन के लिए क्या कराता है, यहाँ पे प्रोवाइड कराता है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इट इनिशिएट द डिस्चार्ज. चलो आगे चलेंगे और अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। एंड गाइज यहाँ पे आपको लग रहा हो कि सर यहाँ पे इतना इंपॉर्टेंट सेशन है, पीडीएफ कैसे मिलेगा, सिंपल सर्च करेंगे अभिनेश सिंह ऑफिशियल, ठीक है, टेलीग्राम पर सर्च करोगे ना A B H I N E S H है ना, अभिनेश सिंह आगे लिखा होगा ऑफिशियल, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, वहां पे तुमको फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। चलो ये देसिया लैंप है, बिल्कुल सही बोला अर्जित, है ना, ये कैसा लैंप है, एकदम देसिया लैंप है, ठीक है। चलो the purpose of choke in a fluorescent tube, ये वाला हो गया क्या, वंस अगेन सेम क्वेश्चन आ गया हमारे पास में। सभी लोग सभी लोग चलो अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा रिपीट कर गया ना, तो increase the voltage momentarily, the unit of luminous flux बताएंगे फटाफट से क्या होगा, जो हमारा ल्यूमिनियस फ्लक्स है गाइस, ल्यूमिनियस फ्लक्स की यहाँ पे जो हमारी इंटेंसिटी है क्या होगी, फटाफट से एवरीवन, ल्यूमिनियस फ्लक्स की यहाँ पे क्या होगा, bit fast guys, bit fast, so it is nothing but क्या हो जाएगा हमारे पास में, जो ल्यूमिनियस फ्लक्स है क्या हो जाएगा, इसकी यूनिट ल्यूमेन हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और आने के यहाँ पे टोटल चांसेस है ना, काफी इंपॉर्टेंट है। एवरीवन एवरीवन जल्दी से बताएंगे गाइस यहाँ पे। हाँ बस सेम क्वेश्चन था, ऑप्शन अलग अलग दे दिए गए हैं, ठीक है, इसीलिए मतलब जितने भी क्वेश्चन पॉसिबल हो सकते हैं ना तुमको सब करा दिए। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें इफिशियंसी की, है ना, तो यहाँ पे जो इफिशियंसी होती है मेरी लैंप की, ये क्या होती है गाइस, ये होता है आपके टोटल ल्यूमेन, है ना, कितना हो जाएगा इस ऊपर total lumen, total lumen and divided by input power. तो इनपुट पावर हमारे क्या होता है, नथिंग बट वॉट होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास में, टोटल ल्यूमेन कितने दे रखे हैं आपको, कहाँ दे रखे हैं, ये दे रखे हैं आपको टू एट सिक्स जीरो, है ना, टू एट सिक्स जीरो आपको दे रखे हैं ना। अब यहाँ पे जो हमारा वॉट है गाइस, तो वॉट को क्या लिख सकते हैं, वोल्टेज इंटू करंट लिखा जा सकता है ना, बोलो हाँ या ना। तो अभी हमारे पास में कितना आ गया, टू एट सिक्स जीरो, वोल्टेज कितना दे रखा है तुम्हें, दो सौ दे रखा है, और करंट कितना दे रखा है, वन दे रखा है ना। So it will get cancel out to, कितना आ गया हमारे पास में, फोर्टी पॉइंट थ्री आपका ल्यूमेन पर वॉट यहाँ से आ रहा होगा, ठीक है। चलो अगर तुमको ये फॉर्मूला नहीं भी आता है ना, तुमको अगर ये फॉर्मूला नहीं भी आता है बेटा, तो यहाँ पे सिंपल ऑप्शन देखो, है ना, सिंपल ऑप्शन देखो, यहाँ पे हर एक का यूनिट कितना दे रखा है, ल्यूमेन पर वॉट दे रखा है ना, तो total lumen divided by watt कर दो, हमारे पास में क्या आ जाएगा, यहाँ पे आंसर आ जाएगा। और इसी का तुमको एक ब्रह्मास्त्र में क्या बताता हूँ हमेशा, ऑप्शन एलिमिनेशन, है ना। तो ऑप्शन जो एलिमिनेशन का मेथड है गाइज, है ना, यह तुम लोगों के लिए ब्रह्मास्त्र है। और अगर क्वेश्चन ना बने तो इतना मुझे भरोसा है कि अगर तुमने क्लासेस देखी होंगी तो यहाँ पे अगर चार ऑप्शन है, दो को तो तुम यहाँ पे है ना किक आउट कर ही दोगे, है ना, और दो बचे उनका गर्दा उड़ा देना। चलो DC operation of a fluorescent tube of a life tube, बताएंगे फटाफट से क्या होगा, लाइफ ऑफ ट्यूब। <clears throat> सभी लोग, सभी लोग जल्दी से बताएंगे गाइस क्या होगा राइट ऑप्शन, बिटफास्ट। देखो अब यहाँ पे अगर हम बात करें जैसे फ्लोरोसेंट ट्यूब का ना, तो it can work on both AC as well as DC. यहाँ पे हमारा एसी और डीसी दोनों के ऊपर क्या करेगा, ये काम करेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे होता क्या है कि जब ये डीसी के ऊपर काम करता है ना, तो यहाँ पे इसकी जो लॉसेस होते हैं गाइस, लॉसेस बहुत ज़्यादा होते हैं ना। लॉसेस क्या होते हैं guys, losses are very high, ठीक है, बहुत ज़्यादा लॉसेस होते हैं डीसी के केसेस में, है ना। जाहिर सी बात है तो इफिशियंसी क्या होगा हमारा, इफिशियंसी आपका काफ़ी रिड्यूस होगा ग्रेटली। आप कहोगे सर जब इतनी सारी चीज़ें हैं तो काहे यूज़ कर रहे हैं ना। देखो यहाँ पे इसका एक अच्छा इफेक्ट ये होता है कि डीसी के साथ में जो स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट होता है ना, ना स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट है ना, तो जो स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट होता है गाइस, इसको आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे एलिमिनेट कर सकते हैं ना, कैन एलिमिनेट और कैन रिड्यूस। तो इसलिए अपन क्या करते हैं कि यहाँ पे जो डीसी सप्लाई है, डीसी सप्लाई को आप इसमें यूज़ करते हैं, लेकिन इसकी जो लाइफ है ना, कसम से है ना, 80% तक ये क्या करता है, ले डूबता है लोगों को। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे, beyond what temperature does the gas vaporise and blackens the lamp in a gas filled lamp. चलो तो I know इस क्वेश्चन का आंसर तो हमें नहीं आता होगा ना, तो यहाँ पे देखो लगभग आपका 2000 टेम्परेचर पे ये जो फिनोमेना आपको देखने को मिलती है। तो सीधा डेटाबेस क्वेश्चन था। Which is the process taking place in a fluorescent tube is called. बताएंगे फटाफट से हमारे पास में जो फ्लोरोसेंट ट्यूब होता है उसमें कौन सी प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी, जल्दी से बताएंगे सभी लोग जल्दी से। सर एकदम देसी हैं हम लोग तो चलो है ना, रहना भी चाहिए, क्या बात कर रहे हैं ना, दिल से हमेशा देसी रहो। And please guys do like and share. तो जितने भी लोग देख रहे हैं गाइस फटाफट से एक बार लाइक कर देंगे, एक बार है ना, फटाफट से सभी लोग लाइक कर देंगे। हम्म, तो यहाँ पे देखो आकृति एंड बादल, हनीमा, धर्मराज, सभी लोग यहाँ पे ऑप्शंस दे रहे हैं, गर्दा उड़ा रहे हैं। अब देखो यहाँ पे हमारे पास में ये जो फिनोमिना है फ्लोरोसेंट में, नथिंग बट ये क्या कहलाता है आपका गैसियस डिस्चार्ज कहलाता है ना, जो कि यहाँ पे क्या करता है हमारा, अगेन यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट आता है कि वोल्टेज क्या करता है यहाँ पे आयोनाइजेशन के लिए प्रोवाइड किया जाता है और गैस हमारी क्या होती है, आयोनाइज्ड होती है। In the electric discharge lamp light is produce by, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे क्या होगा, इन इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज लैंप, ठीक है, लाइट is produce by, यहाँ पे लाइट जो हमारा किससे प्रोड्यूस किया जाएगा दोस्तों, सभी लोग बताएंगे, एवरीवन, सभी लोग यहाँ पे बताएंगे फटाफट से। अब इसका आंसर कोई गलत मत बता देना ना, क्योंकि बहुत एक्सप्लेन कर दिया तुमको, अगर अभी भी गलत बताया ना तो आ, क्या होगा फिर, है ना, तुम लोग से मेरी कट्टी कट्टी हो जाएगी, ठीक है। चल अब देखो यहाँ पे जो डिस्चार्ज लैंप होते हैं ना, तो यहाँ पे जो हमारी लाइट होती है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो लाइट हमारा किससे प्रोड्यूस किया जाएगा, आपका जो आयोनाइजेशन है गैस या फिर जो आयोनाइजेशन ऑफ वेपर है, यहाँ पे जो है इससे आपका जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज है यहाँ पे इसमें लाइट प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है।
The power factor load using a welding transformer least depend on, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे। ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट हो चुका है ना, काफी बार ये वाला क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा। आप लोग कह रहे हो सर पहले तो इधर से उधर टहलना बंद करो, है ना, कभी इधर आ जाते कभी उधर आ जाते, हम ना हमको दिखता नहीं है। कोई बात नहीं है ना, मैं यहाँ पे नहीं टलूंगा ना। गुड इवनिंग, लेकिन टाइम से आया करो। <clears throat> चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा right option. Bit fast guys, bit fast, bit fast. अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें इस के बारे में ना, यूजिंग वेल्डिंग ट्रांसफार्मर। अब देखो सबसे पहले तो ये याद रखो कि हमारे पास में जो वेल्डिंग ट्रांसफार्मर होते हैं ना, वेल्डिंग ट्रांसफार्मर, तो वेल्डिंग ट्रांसफार्मर कौन से होते हैं? आप कहोगे कि सर यहाँ पे ये तो बहुत सिंपल बच्चा वाला क्वेश्चन है, क्यों बता रहे हैं, हम तो फिर भी बताएंगे ना, that is a step down, ठीक है। कौन से होते हैं गाइस आपके स्टेप डाउन होते हैं हमारे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आर्क की जो लेंथ है यानी कि लेंथ करंट, तो यहाँ पे इसके ऊपर डिपेंड करेगा। टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोड है ना, बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है ना कि कौन सा इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहा है। नंबर ऑफ ऑपरेशंस इसके लिए भी डिपेंड करेगा है ना कि कौन सा ऑपरेशन यहाँ पे कर रहे हो। यहाँ पे मटेरियल टू बी वेल्डेड है ना, इससे इसको कोई लेना देना नहीं होता है ना। तुम्हें क्या मतलब है यहाँ पे है ना, आयरन को वेल्ड करो, जिसको स्टील को वेल्ड कर रहा है, जिसको वेल्ड करना है करते रहो, हमें क्या लेना देना है ना, तुम कौन हम कौन है ना। तो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, ठीक है। चलो, the power factor correction in a welding circuit, capacitor is usually connected. यहाँ पे यानी कि पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट के लिए जो हमारा कैपेसिटर है इसको कहाँ कनेक्ट करते हैं, वेल्डिंग सर्किट में। चलो बताएंगे यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है ना, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, लिटिल बिट है ना, बहुत ज्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। बताएंगे फटाफट से। हाँ ये बात तो है अब है ना, कभी कभी कान खींचने का मन तो बहुत करता है। चलो यहाँ पे आ, बात करें पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट की। अब देखो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पे हाईली लैगिंग लोड होता है हमारा, और हाईली लैगिंग अगर लोड है तो पावर फैक्टर आपको पता ही है ना इंप्रूव करना चाहिए, क्योंकि पावर फैक्टर इंप्रूव नहीं करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी यहाँ पे। तो अपन लोग यहाँ पे देखो क्या करते हैं कि पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट दो तरीके से हो सकता है, एक तो लोड साइड में हो सकता है और एक कहाँ पे हो सकता है हमारा सोर्स साइड में हो सकता है। अब वेल्डिंग के केस में ये पॉसिबल है नहीं है, क्योंकि लोड साइड हमारी क्या की जाती है यहाँ पे जो वेल्डिंग है वेल्डिंग की जाती है ना, तो it is quite क्या हो जाएगा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो अपन क्या करते हैं यहाँ पे जो सोर्स होता है गाइस है ना, सोर्स में हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, जो हमारा वेल्डिंग है वेल्डिंग को अपन यहाँ पे सोर्स में यूज़ करते हैं, ठीक है, ठीक है ना, कोई दिक्कत समस्या परेशानी? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या था हमारा, across the primary side of the welding. आगे चलेंगे, arc blow is a welding defect which is encountered. बताएंगे फटाफट से, एनकाउंटर्ड मतलब ऑब्जर्व करना। चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, एवरीवन जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा। Arc blow is a welding defect. अच्छा ओके गॉट इट. चलो बताएंगे फटाफट से आर्क ब्लो, है ना, आर्क ब्लो। देखो यहाँ पे होता क्या है हमारे पास में, जब यहाँ पे जैसे दो यहाँ पे इलेक्ट्रोड को, जैसे आप मान लीजिए इलेक्ट्रोड की सहायता से आप यहाँ पे वेल्ड कर रहे हो, ठीक है, यहाँ पे वेल्डिंग कर रहे हो, तो अब यहाँ पे जो आर्क है ना, आर्क यहाँ पे जैसे मान लीजिए पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, तो आर्क यहाँ पे पॉइंट वन से पॉइंट टू पे जाएगा, तो यहाँ के लिए क्या होना चाहिए, शॉर्ट पाथ मिलना चाहिए इसको। क्या मिलना चाहिए गाइस, इसको शॉर्ट पाथ मिलना चाहिए, सो that arc आपका स्टेबल भी रहेगा और यहाँ पे जल्दी से जल्दी आर्क फॉर्मेशन होगा भी। लेकिन यहाँ पे जो डीसी करंट है, डीसी करंट के केस में ये ऐसा नहीं होता ना, क्योंकि DC has a constant value, तो यहाँ पे इसके केस में it does not have short path, है ना। क्या होगा आपका, it does not have short path, it does not have shorting path. तो इसी को ही गाइस अपन क्या बोलते हैं, नथिंग बट आर्क ब्लो बोलते हैं। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा, option is the right option. What is the purpose of using argon in a argon arc welding? बताएंगे फटाफट से हमारा जो आर्गन होता है आर्गन आर्क वेल्डिंग में भैया इसका क्या यूज होता है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलो तुम्हें एकदम बिल्कुल सही लग रहा था धर्मराज, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा। अब देखो यहाँ पे जितने भी हमारे पास में जो आर्गन होता है ना, तो आर्गन जो आर्क होता है हमारा, तो आर्गन आर्क वेल्डिंग में आर्गन गैस को यूज किया जाता है, ठीक है। अब पहला ऑप्शन है इट प्रिवेंट ऑक्सीडेशन, ये यहाँ पे आर्गन गैस की प्रॉपर्टी होती गई, तो बिल्कुल यहाँ पे जो ऑक्सीडेशन इसको ये क्या करता है, यहाँ पे प्रिवेंट करता है। टू क्रिएट इनर्ट एटमॉस्फेरिक, बिल्कुल यहाँ पे है ना आर्गन कैसा हमारा यहाँ पे इनर्ट गैसेस है, तो यहाँ पे इनर्ट एटमॉस्फेरिक क्रिएट होता है। To obviate the necessity of using flux, जाहिर सी बात है ना, फ्लक्स के बिना तो वेल्डिंग हो ही नहीं सकता, तो ये वाली जो प्रॉपर्टी सबके लिए कॉमन हो जाती है। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन निकल के आया हमारे पास में कौन सा निकल के आया, चिंटू ऑप्शन डी निकल के आया, ठीक है, पतलून ज्यादा छोटी नहीं करने का। The rectifier welding has a voltage current characteristics, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे जो हमारे पास में रेक्टिफायर्स होते हैं वेल्डिंग के लिए, इनके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं कैसे होने चाहिए। चलो जल्दी से बताएंगे गाइस यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे कैसा होना चाहिए करेक्टरिस्टिक्स। देखो अगर यहाँ पे तुम्हें याद होगा तो कई बार मैंने तुम्हें डीसी सीरीज के करेक्टरिस्टिक्स, शंट के करेक्टरिस्टिक्स और यहाँ पे जो क्यूमुलेटिव कंपाउंड है, डिफरेंशियली कंपाउंड है ना, सबके मैंने तुम्हें करेक्टरिस्टिक्स बताए हैं। और सबसे पहला हमारे पास में जो यहाँ पे जो बेस्ट आपका पॉसिबल होता है करेक्टरिस्टिक्स वो कौन सा होता है गाइस आपका, ये होता है ड्रूपिंग करेक्टरिस्टिक्स है ना, लाइक दिस, ये वाला। तो ये हमारे पास में होता है गाइस ड्रूपिंग करेक्टरिस्टिक्स। तो वेल्डिंग के लिए ये वाला करेक्टरिस्टिक्स आपका सबसे ज्यादा जरूरी होता है, बिकॉज यहाँ पे कैसे काम करता है, परफेक्ट करंट सोर्स की तरह काम करता है, ठीक है। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे ड्रूपिंग हो गया ना, और भी याद रखना आप लोग यहाँ पे ड्रूपिंग के साथ साथ यहाँ पे कैसे करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए हमारे, राइजिंग एज करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए। कैसे होने चाहिए गाइस आपके, राइजिंग एज करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए आपके, है ना, वोल्टेज के। और साथ साथ में यहाँ पे कैसा होना चाहिए आपका, फ्लैट वोल्टेज होना चाहिए। कैसा होना चाहिए गाइस आपका, फ्लैट वोल्टेज होना चाहिए। फ्लैट का मतलब होता है कांस्टेंट वोल्टेज, है ना। तो ये सारे आपके जो है वेल्डिंग के लिए करेक्टरिस्टिक्स आपके चाहिए होते हैं। तो याद रखना ड्रूपिंग के साथ साथ और ये हमारे पास में क्या क्या इसके जो नखरे हैं तुमको उठाने पड़ेंगे, ठीक है।
एक वो कम लग गया यहाँ पे। हाँ आगे चलेंगे। Arc welding voltage on AC supply system is, अब ये देखो सीधा सा डेटाबेस क्वेश्चन है गाइस, फटाफट से बताएंगे। ये आपका सिंपल डेटाबेस क्वेश्चन है guys, please do like and share, do like and share everyone. चलो जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन। सभी लोग बहुत अच्छे, शाबाश, कंप्यूटर बाबा आ गए हैं। चलो यहाँ पे राहुल बताएंगे फटाफट से आंसर। शर्मा जी क्या होगा? बिटफास्ट गाइस, बिटफास्ट। आर्क वेल्डिंग है ना, बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। आर्क वेल्डिंग है ना, आर्क वेल्डिंग, आर्क वेल्डिंग किस पे? एसी पे। तो तुम्हें पता है हमारा जो एसी पे आर्क जो वेल्डिंग होता है गाइस, ये आपका नॉर्मली कितने पे होता है? आपका 230 वोल्ट पे होता है, कसम से है ना, 230 वोल्ट पे किया जाता है। और झूठ नहीं बोल रहा हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे है ना प्रॉमिस करता हूँ तुम लोगों से 200 से 250 के बीच में ही आ जाएगा ना, तो 230 वोल्ट पे जनरली इसको करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a welding accessory, sorry not necessary है ना। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा हमारा वेल्डिंग एसेसरी नहीं होगा? सभी लोग बताएंगे जल्दी से। तो देखो यहाँ पे ना Aakriti, Rajesh, Gaurav and Ankit, play with science, Manjulata, सभी ने गर्दा उड़ा दिया, बहुत अच्छे। अब देखो अगर यहाँ पे बात करें भाई इलेक्ट्रोड होल्डर है ना, मस्ट है हमारे पास में, हैंड स्क्रीन है ना, अगर हैंड स्क्रीन नहीं लगाओ तो जल जाओगे ना, आंखों में दिक्कत हो जाएगी तुम्हारे। यार ये कोई ज़रूरी पार्ट नहीं होता वेल्डिंग का, केबल है ना, ग्लव्स नहीं पहने तो गए काम से तुम। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, cable. Guys there is a one request कि uh, जितने भी लोग देख रहे हैं please everyone do like and share है ना। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पे इतनी मेहनत से सेशन बनाया गया, सच में बहुत मेहनत से क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं आपके, है ना। और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो जनरली यहाँ पे ना अवॉइड किया जाता है ना यूट्यूब पे, क्योंकि मोस्टली पेड में ही दिया जाता है और यूट्यूब पे जनरली अवॉइड ही कर दिया जाता है ना। बट आप लोगों के प्यार की वजह से मैंने आपसे प्रॉमिस किया था ना, मुझे याद है कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया ना कि थ्योरी और एमसीक्यू दोनों ही कराऊंगा, ठीक है। तो please do like and share everyone, फटाफट से यहाँ पे लाइक कर देंगे। तो देखो यहाँ पे ना इसी बात पे शिखा, पायस, अभय, अभिषेक, इन सब ने गर्दा उड़ा दिया। तो अब देखो हमारे पास में जो आ, क्या होगा आपका इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डिंग है ना, the current is required exceeded hundred ampere है ना। तो यहाँ पे ठीक है, मतलब गलत बात तो नहीं कही। यहाँ पे आपको पता है कि हमारे पास में क्या होते हैं आई स्क्वायर आर लॉसेस, जो कि किसके लिए होते हैं, हमारे हीटिंग के लिए प्रोपोर्शनल होते हैं ना। अब हीटिंग जितनी ज़्यादा होगी हमारे पास में लॉसेस होते होंगे, वेल्डिंग उतनी अच्छी होगी ना। The voltage required range, voltage आपको यहाँ पे क्या चाहिए होता है, आपका कम से कम चाहिए होता है ना। सो that's why हम क्या यूज़ करते हैं, स्टेप डाउन यूज़ करते हैं यहाँ पे ना, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा करंट लेने की कोशिश करते हैं। तो ए सही हो गया, बी सही हो गया। The amount of power supply to the weld usually, ये भी ठीक बात है आपका। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा हमारे पास में, option D. The main drawback of resistance welding, बताएंगे फटाफट से जो रेजिस्टेंस वेल्डिंग होता है इसका मेन ड्रॉबैक क्या होता है। Thank you so much Abhay, thank you everyone. चलो बताएंगे जल्दी से यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन एवरीवन। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, गौरव, अभिषेक है ना, धर्मराज, एवरीवन है ना, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे main drawback of resistance welding.
अब देखो जो रेजिस्टेंस वेल्डिंग होता है ना, इसकी प्रॉब्लम क्या होती है ना, प्रॉब्लम होती है सबसे ज़्यादा इसका मेंटेनेंस, है ना। रेजिस्टेंस के केस में सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो प्रॉब्लम होती है वो किसकी होती है गाइस, आपका मेंटेनेंस की यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, ठीक है। और मेंटेनेंस जितना ज़्यादा होगा उसके साथ साथ में इसका जो इनिशियल जो कॉस्ट है, इनिशियल जो कॉस्ट है वो भी क्या होती है आपकी ज़्यादा होती है, ये इसकी प्रॉब्लम है। चलो आगे बताएंगे, the arc blow is a welding defect which encountered, यार ये तो बता दिया है ना किसके साथ में होगा, हमारा डीसी के साथ में होगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पे बस ऑप्शन चेंज कर दिए गए, क्वेश्चन वही है ना, तो just leave it. During resistance welding heat produce, भाई ये देखो है ना मिलेनियर डॉलर क्वेश्चन है ना, SSC JE वाले ना ऐसे क्वेश्चन भी कभी कभी पूछ लेते हैं, पता है ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछते हैं ना, जैसे तुम लोग बगल में बैठे इंसान को ताड़ो ना, है ना, क्योंकि अगर तुमसे पेपर बना तब तो तुम एकदम है ना एकदम ऐसे है ना रामायण की तरह पढ़ते करते जाओगे ना, और जो तुमको लगा <coughs> कि तुम्हारे बस के बाहर है पेपर है ना, फिर तुम क्या करोगे, अच्छा ओ वाह क्या बात है ना, फिर उधर देखोगे फिर उधर देखोगे ना, तो एग्जामिनर को पता होता है कि तुम्हारा मन कैसे लगाना है। तो अब देखो यहाँ पे, इसीलिए मैं इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे तुम लोगों को डाल देता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास में जो हीटिंग होता है ड्यूरिंग the resistance, ये किसके लिए होता है, आपका आर के प्रोपोर्शनल होता है। Rectifier for welding has a voltage and current, हटा दो इसको है ना, रिपीट हो गया sorry. Which of the following falls under the category of fusion और नॉन प्रेशर वेल्डिंग। अब देखो आप यहाँ पे नाम से ही देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे पास में नॉन प्रेशर वेल्डिंग, ठीक है, या फिर फ्यूजन वेल्डिंग, बताएंगे फटाफट से यहाँ पे। ऑप्शन एलिमिनेशन, यहाँ पे ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड लगाओ और यहाँ पे आंसर पाओ, ठीक है, और इस दीपावली अपने घर में खुशियां लेके आ जाओ। तो आकाश कुमार ने ऑप्शन यहाँ पे सही बताया है और सुचि ने भी ऑप्शन सही बताया है, बाकी मेरे जितने भी जिगर के टुकड़े सभी लोगों ने सही बताया, ठीक है। आ, सर एक बुक में हाई करंट दिया है ना, ऐसी बुक को यहाँ पे है ना आ, मत पढ़ा करो है ना, या फिर हो सकता है कभी कभी ना ए का बी बी का सी हो जाता है। चलो अब देखो हमारे पास में metal arc welding is a pressure welding, ultrasonic welding is a fusion welding, explosive welding is also pressure welding और फ्यूजन वेल्डिंग। तो हमारे पास में जो आपका कैटेगरी होता है नॉन फ्यूज सॉरी नॉन प्रेशर का, not a fusion है ना, तो यहाँ पे नॉन प्रेशराइज जो हमारे पास में वेल्डिंग होता है एज अ फ्यूजन, ये कौन सा होता है आपका ओनली रेजिस्टेंस होता है, यहाँ पे किसी भी आपको प्रेशर की जरूरत नहीं पड़ती है। The resistance of arc, बताएंगे फटाफट से क्या होगा, the resistance of arc decrease होगा इंक्रीज होगा करंट के साथ में क्या होगा। और यहाँ पे आज के जो सेशन है ना दोस्तों, यहाँ से तुमको सीधे सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेगा ना, सीधे सीधे आपको जो एग्जाम है ना यहाँ पे क्वेश्चन तुमको देखने को मिलेगा। बताओ फटाफट से क्या होगा। हाँ सभी लोग जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट गाइस जल्दी से बताएंगे क्या होगा right option, bit fast guys, bit fast, bit fast.
देखो अगर इस वाले क्वेश्चन की बात करें है ना, तो आपको पता है कि यहाँ पे जो हमारा क्या होगा, decrease with increase in the arc length, है ना। आर is equal to कितना होता है, सिंपल आर is equal to होता है guys rho L by A, और यहाँ पे करंट का वैल्यू कितना होता है, करंट होता है आपका we by are. तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था guys. Which of the following aspect in a DC welding better than the AC welding, बताएंगे फटाफट से क्या होगा। हालांकि जो डीसी वेल्डिंग है इसके मैंने तुमको नुकसान भी बताए हैं, लेकिन यहाँ पे फिर भी आ, हमारा जो डीसी वेल्डिंग है इसके कुछ एक फ़ायदे होते होते हैं, ठीक है। अब देखो जब हम वेल्ड करते हैं तो यहाँ पे वेल्डिंग में क्या होता है, हमारे पास में मेन जो फंक्शन है वो क्या होता है आपका आर्क, है ना। जैसे दो इलेक्ट्रोड हैं, इन दो इलेक्ट्रोड के बीच में क्या होना चाहिए गाइस, आपका यहाँ पे जो हमारा आर्क है आर्क बनना चाहिए, और आर्क ये कैसा होना चाहिए, स्टेबल भी होना चाहिए हमारा ये आर्क, है ना। तो आपको पता है कि हमारे पास में जो डीसी गाइस, डीसी कैसा करंट है, it has a constant magnitude, है ना, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड। तो कांस्टेंट मैग्नीट्यूड और डायरेक्ट करंट, यूनिडायरेक्शनल करंट होने की वजह से जो आपका आर्क बनता है ये काफ़ी स्टेबल आर्क बनता है। Which of the following braking is not suitable for motor, motor के लिए कौन सी ब्रेकिंग यहाँ पे सुटेबल नहीं है, बताएंगे गाइस। और इसका तो यार कृपया करके तुम लोग आंसर गलत दियो ही मत, है ना, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा और तो क्या ही होगा। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें किसके बारे में, ब्रेकिंग के बारे में ना, तो ब्रेकिंग का मतलब होता है कि मोटर को स्टॉप करना। तो यहाँ पे आपको पता है कि हमारी जो फ्रैक्शन ब्रेकिंग है इट इज़ नॉट पॉसिबल, जबकि प्लगिंग और रिजनरेटिव ब्रेकिंग, डायनेमिक ब्रेकिंग, ये तीनों ब्रेकिंग हमारे पास में पॉसिबल होती है। फ्रैक्शन ब्रेकिंग को आपको पता ही है ना, फ्रैक्शन ब्रेकिंग में क्या होगा ना, अगर तुमने लगाने की कोशिश करी तो तुम्हारा भी फ्रैक्शन बन जाएगा साथ में। चलो आगे चलेंगे, और अब यहाँ से शुरू होता है गाइस आपका बेसिक इलेक्ट्रिकल। अब यहाँ से शुरू होता है बेसिक इलेक्ट्रिकल। तो यहाँ पे तुम लोगों ने दोनों का कहा था है ना, तो दोनों ही मैंने तुम्हारी सेवा में हाजिर किए हैं, बताएंगे फटाफट से। अब यहाँ पे जो बेसिक इलेक्ट्रिकल है, बेसिक इलेक्ट्रिकल का घर दौड़ाएंगे। चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा। हम्म, अब यहाँ पे जो है आपका स्टार्ट हो जाता है बेसिक इलेक्ट्रिकल, ठीक है। चलो तो यहाँ पे मनोज ने सबसे पहले ऑप्शन क्या बताया, ऑप्शन सी बताया है। हम्म, अब देखो यहाँ पे हमारे पास में क्वेश्चन क्या है कि calculate the Norton current between terminal A and B, है ना। और मुझे समझ में नहीं आता तुम लोग नॉर्टन से इतना डरते क्यों है ना, नॉर्टन चचा से डरने की बिल्कुल बात नहीं है ना। चलो अब देखो नॉर्टन में सबसे पहले क्या बनाना है, तो मैं यहाँ पे करंट निकालो, सॉरी रेजिस्टेंस निकालो। तो जो आर एन होता है, आर एन तो कैसे निकालेंगे गाइस, यहाँ पे आर टी एच की तरह ही निकालोगे, है ना। तो अब यहाँ पे जितने भी हमारे वोल्टेज सोर्स हैं इनको क्या कर देंगे, शॉर्ट सर्किट कर देंगे, और करंट को क्या कर देंगे, ओपन कर देंगे। तो यहाँ पे जो आर एन है हमारे पास में, आर एन कितना आ गया, ये आपका क्या हुआ, शॉर्ट हुआ, तो छः और दो किस में आ गया हमारे, पैरेलल में आ गया हमारे पास में ना। कितना हो गया आपका six into two divided by कितना आ गया, एट आ गया, और इसके साथ में किस में आ गया हमारे पास में, सीरीज में आ गया, ठीक है।
ट्वेल्व बाय एट और कितना आ गया हमारे पास में प्लस टू आ गया, ठीक है। तो कितना आ गया आपके पास में थ्री पॉइंट फाइव आ गया हमारे पास में यहाँ पे, ठीक है। तो कितना आ गया आपके पास में, अब देखो 3.5 एक ही ऑप्शन में आ रहा है तो ऑप्शन बी हमारा निकल के आ गया। एनीवे चलो यहाँ पे मैं तुम्हें नॉर्टन करंट निकालना भी सिखा देता हूँ ना। नॉर्टन करंट से डरने का जरूरत है ना, तो नॉर्टन करंट निकालने के लिए सबसे पहले क्या करोगे, यहाँ पे गिवन टर्मिनल को शॉर्ट सर्किट करोगे। क्या करोगे गाइज, यहाँ पे गिवन टर्मिनल को शॉर्ट सर्किट करोगे और यहाँ पे ये जो शॉर्ट सर्किट करंट है ना, ये शॉर्ट सर्किट करंट ही क्या कहलाता है हमारा न्यूट सॉरी नॉर्टन करंट कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा, नॉर्टन करंट कहलाता है। अब यहाँ पे तुम्हें ये वाला करंट निकालना है ना, ये वाला, अगर ये वाला तुम्हें करंट निकालना है then you have to calculated this voltage. तो यहाँ पे नोड वोल्टेज क्या मान लीजिए वीएक्स, क्योंकि पूरा का पूरा ब्रांच इसमें कैसे लगा है, पैरेलल में लगा है, तो यहाँ पे क्या लगा दीजिएगा, नोडल लगा दीजिएगा। तो क्या करेंगे अपन यहाँ पे बाय नोडल, क्या करेंगे गाइस, बाय नोडल, ठीक है। तो बाय नोडल यहाँ पे हमारे पास में वीएक्स कितना आ जाएगा, तो V X minus ten divided by कितना आ गया हमारे पास में सिक्स आ गया, और ये कितना आ गया गाइस आपका वी एक्स बाय टू आ गया, और ये कितना आ गया हमारे पास में ये वी एक्स बाई टू आ गया, is equal to zero आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास में आई शॉर्ट सर्किट कितना हो जाएगा, आई शॉर्ट सर्किट या I Norton current nothing but कितना हो जाएगा आपका वी एक्स बाई टू, कितना आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट सेवन वन, ठीक है। तो आज से नॉर्टन को कहो tata bye bye. Calculate the capacitive reactance at resonance for a given circuit. बताइए फटाफट से क्या होगा। क्या यार तुम लोग है ना इंजीनियर्स होके ऐसे काम करते हो, लगता है तुम लोगों ने है ना मतलब कॉलेज में कुछ एक्साइटिंग वाले काम नहीं किया है ना, धमाल चौकड़ी वाले काम नहीं किया ना। ये एग्जाम फोबिया वोबिया एग्जिस्ट ही नहीं करते इंजीनियर्स की डायरी में। थिंक बिग थिंक बियॉन्ड है ना, तुम्हारी शक्तियाँ जहाँ से वो एक मूवी देखी ना जानी दुश्मन है ना, जिसमें वो बाबा जी कहते हैं कि जहाँ से तुम लोगों की सोचने की शक्तियाँ खत्म होती है ना, वहाँ से उनकी शक्तियाँ शुरू होती है। तो वैसे ही गाइज जहाँ से नॉन टेक वालों की शक्तियाँ खत्म होती हैं सोचने की, वहाँ से इंजीनियर्स की शक्तियाँ शुरू होती हैं। तो ये एग्जाम फोबिया कौन से खेत की मूली है ना, तो इसको चलो किक आउट करो है ना, इसको कीमा बना दो इसका। तो ऐसे बातें नहीं करते ना, डिक्शनरी में ये सब एग्जिस्ट ही नहीं करना चाहिए, करो उसको बक है ना, ऐसे बोलो बक बड़ो बक यहाँ से। तो ये सब चीज़ें हमारे साथ में एग्जिस्ट नहीं करती है ना। थिंक बिग थिंक बियॉन्ड है ना, अपने आप पे भरोसा रखो कि ज़िंदगी में कुछ बहुत अच्छा करोगे और बहुत आगे जाओगे, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट द कैपेसिटिव रिएक्टेंस है ना। तो अब देखो कैपेसिटिव रिएक्टेंस, तो अब यहाँ पे बात करें किसके बारे में, रेजोनेंस के बारे में। तो वैसे तो क्वेश्चन सिंपल है, बस मैं यहाँ पे तुम्हें एक चीज़ बताऊंगा कि यहाँ पे जो रेजोनेंस है ना, रेजोनेंस का मतलब क्या होता है कि सोर्स वोल्टेज और सोर्स करंट है ना must be in the same phase. तो इसका मतलब फाई हमेशा कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। और फाई जीरो होने के लिए हमारा जो एक्स एल है किसके होना चाहिए, एक्स सी के इक्वल होना चाहिए, क्योंकि तभी कैसा आएगा हमारे पास में इंपीडेंस प्योरली रेजिस्टिव आएगा। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा, ऑप्शन ट्वेंटी हो गया।
Find the current by the superposition theorem. Wait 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 wait, है ना, यहाँ पे तुम लोग प्लीज क्या मत बनने लगना, यहाँ पे राजा हरिश्चंद्र मत बनने लगना है ना, क्योंकि यहाँ पे सुपर पोजिशन लिखा है तो तुम सच में सुपर पोजिशन से कैलकुलेट मत करना कि पहले इसको एक्टिवेट करो फिर इसको डीएक्टिवेट करो, है ना। सिंपल क्या लगाओ यहाँ पे, नोडल एनालिसिस लगाओ और आंसर पाओ। चलो <clears throat> thanks Abhay, love you guys. चलो बताइए अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। अच्छा चलो बढ़िया है, कहीं से तो आए है ना। देखो डजेंट मैटर कि अच्छा कहाँ से हुआ है ना, ये मैटर नहीं करता कि हमारा कहाँ से भला हुआ, जिसने भी किया कि भगवान उसका डबल भला करे, एटलीस्ट हुआ ना, that's it, है ना। पॉजिटिव चीज़ें निकालो हमेशा अपनी। <clears throat> और जैसे मतलब मैं तो कोई जैसे अगर मैं अपनी बात बताऊं कि जैसे कोई मूवी वूवी देखता था ना तो मैं तो उससे बहुत मोटिवेट होता ना, कोई जैसे डॉक्यूमेंट्री टाइप की और ये सारी चीज़ें ना, तो मुझे उससे अच्छा खासा मोटिवेशन मिलता था ना। चलो बताएंगे यहाँ पे। अब देखो जो सुपर पोजिशन थ्योरम है ये तो मैं लगाने की जरूरत नहीं है ना। यहाँ पे क्या मान लो सिंपली नोडल को याद करो और यहाँ पे नोड वोल्टेज we x मान लो, है ना। तो यहाँ पे क्या लगाओ, दो एकम दो, कितना हो जाएगा ये वाला वोल्टेज, ये हो गया हमारे पास में guys, it is simply V X minus five divided by कितना आ गया टू, और क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का वोल्टेज तुमने दे रखा है, और ये कितना हो जाएगा गाइस हमारा, ये हो जाएगा आपका वी एक्स बाई सिक्स हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा हमारा V X minus ten divided by कितना हो जाएगा फोर is equal to zero. ठीक है, एक बार we x आ गया, यहाँ से क्या निकाल लीजिएगा, जो करंट है आई आ जाएगा आपका, कितना आ रहा होगा zero point zero, sorry zero point nine zero eight. अगला क्वेश्चन आपके सामने इक्विवेलेंट इंडक्टेंस निकालना है तुमको। आ, एक मतलब पिछले वाले क्वेश्चन की दोस्तों एक बार ना कैलकुलेशन चेक कर लेना है ना, एक बार कैलकुलेशन चेक कर लियो, जहाँ तक मुझे आ, लग रहा है जो आपका ऑप्शन ये आना चाहिए। अगला क्वेश्चन बताएंगे, थोड़ी सी स्किप कैलकुलेशन स्किप कर रहे हो ना, अभी बहुत सारे क्वेश्चन कराना है मुझे। अब देखो यहाँ पे अगर इस वाले क्वेश्चन को तुम लोग ध्यान से देखो तो क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग बताएंगे यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना ना, बहुत ज़्यादा भी ध्यान से नहीं देखना कि यहाँ पे पता चले कि देखते ही रह जाओ, बहुत इतना भी ध्यान से मत देखो कि यहाँ पे देखते ही रह जाओ। बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, बताएंगे जल्दी से सभी लोग क्या होगा राइट ऑप्शन। चलो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, अभी तो पिक्चर बहुत बाकी है। तो देखो यहाँ पे तुम लोगों ने, मुझे पता था तुम लोग यही करोगे, कसम से तुम लोग यहीं पे करोगे। और ये जो ऑप्शन बी है, ऑप्शन बी कैसा है गाइस, ऑप्शन बी है आपका घनघोर गलत, है ना। ऑप्शन बी कैसा है, घनघोर गलत। कैसा है आपका, घनघोर गलत। अब आप कहोगे सर मैं नहीं खेल रहा ना आपसे कट्टी कट्टी, अरे कट्टी होने से पहले एक बार देख तो लो। देखो यहाँ से करंट चला, यहाँ से करंट चला, कहाँ से फ्लो हुआ आपका, अनडॉट से। कहाँ से हुआ गाइस हमारा, अनडॉट से फ्लो हुआ। नाउ आया आया आया, यहाँ पे आया आया आया, देखो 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 आया, यहाँ पे क्या लगा, ये साइन लगा, इसका मतलब होता है ये आपका शॉर्ट सर्किटिंग नहीं है। यहाँ पे ये आया ये आया, करंट कहाँ से फ्लो हुआ, यहाँ पे अनडॉट से फ्लो हुआ। कहाँ से हुआ आपका, अनडॉट से फ्लो हुआ। तो सेम पोलैरिटी हुई कि अपोजिट पोलैरिटी हुई। यहाँ पे जैसे मान लो ये दो कॉइल आप मैं आपके सामने बना रहा हूँ, तो ये जो कॉइल है हमारे पास में दो कॉइल, ठीक है। आप लोग खुद ही फैसला कीजिए, है ना, अब खुद ही सनम फैसला कीजिए तो यहाँ पे देखो एक डॉट यहाँ पे, एक डॉट यहाँ पे, दोनों में करंट कहाँ से एंटर कर रहा है हमारा, डॉट टर्मिनल से ऐड कर रहा है। एक डॉट यहाँ पे लगाया, एक डॉट यहाँ पे लगाया, दोनों में करंट कहाँ से एंटर कर रहा है, अनडॉट से एंटर कर रहा है। तो दोनों ही आपकी जो कॉइल है वो कहाँ पर कनेक्टेड है, सेम पोलैरिटी में कनेक्टेड है कि नहीं है, बोलो हाँ या ना। तो सेम पोलैरिटी में तो कितना हो जाएगा हमारे पास में, L one plus L two plus two M हो जाएगा हमारे पास में। अगर अपोजिट पोलैरिटी होती तो क्या हो जाता हमारे पास में, माइनस टू एम आ जाता आपका, ठीक है। यही तो खेल होता है बेटा, हाँ जिंदगी का असल असली मजा तो घूमने में ही है ना। चलो बताएंगे फटाफट से अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा guys. Find the time constant for a given circuit. हमारा जो गिवन सर्क्यूट है गाइस, गिवन सर्किट के लिए यहाँ पे जो टाइम कांस्टेंट है निकालेंगे आप लोग, फटाफट से निकालेंगे यहाँ पे दोस्तों। एवरीवन एवरीवन जल्दी से निकालेंगे गाइस, क्या होगा हमारा time constant for a given circuit. सभी लोग जल्दी से बताएंगे गाइस क्या होगा right option. Bit fast guys, bit fast. चलो जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन। सभी लोग बताएंगे गाइस जल्दी से, बिट फास्ट। हम्म चलो देखो, अब मैं यहाँ पे बात करूं इस वाले क्वेश्चन के बारे में ना, तो यहाँ पे देखो ना, find the time constant of given circuit. तो अगर मैं टाइम कांस्टेंट के बारे में बात करूं गाइस है ना, तो टाइम कांस्टेंट देखो यहाँ पे क्या होता है हमारा, तो आर सी है ना, तो यहाँ पे टाइम कांस्टेंट क्या था गाइस, ये होता है हमारा R equivalent into C equivalent, ये होता है गाइस आपके पास में टाइम कांस्टेंट, ठीक है। अब देखो कैपेसिटेंस निकालोगे तो सी इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा हमारे पास में, वन फैराडे निकल के आ गया। अब निकालना क्या है, तो मैं यहाँ पे आर इक्विवेलेंट है ना, तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे सबसे पहले, तो आर इक्विवेलेंट को निकालना है ना, तो कैसे निकालिएगा, सिमिलरली आर टी एच की तरह निकालिएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, तुमको गिवन टर्मिनल ओपन कर देना है, यानी कि अगर यहाँ पे इंडक्टर दे रखा है या कैपेसिटर दे रखा है, इसको ओपन कर देंगे। और जितने भी हमारे पास में करंट सोर्स है ना, जितने भी दोस्तों तुम्हारे पास में करंट सोर्स है, इनको क्या करेंगे, ओपन करेंगे, है ना। और जितने भी आपके पास में वोल्टेज सोर्स है, इनको क्या करेंगे आप, शॉर्ट करेंगे, ठीक है। इनको क्या करेंगे आप, शॉर्ट कर देंगे, ओके। चलो यहाँ पे बात करते हैं अपन लोग इसके बारे में। तो यहाँ पे आर इक्विवेलेंट कितने होगा हमारे पास में, आर टी एच हो गया ना। तो यहाँ पे आ, सबसे पहले देखो करंट सोर्स हमारे पास में कितना हो गया, ओपन हो गया, एंड ये ओपन हो गया हमारे पास में, तो आपके पास में ये हमारे पास में सर्क्यूट आ गया, क्या आ गया, सर्क्यूट।
तो ये सर्किट आ गया तुम्हारे पास में, इसको भी ओपन कर दीजिएगा यहाँ पे। एंड उसके बाद में ये कितना आ गया, दो आ गया, ये दो आ गया और ये एक आ गया। अब देखो पूरा का पूरा करंट यहीं से होके फ्लो हो जाएगा हमारा, है ना, कोई भी करंट आपका यहाँ पे नहीं जाएगा। क्यों, यहाँ पे कितना हो गया आपका ओपन सर्किट हो गया। तो तुम्हारे पास में जो आर इक्विवेलेंट है कितना आ गया हमारे पास में, एक और दो कितना हो गया, तीन हो गया। कितना हो गया, तीन, है ना, तीन रुपए किसको दिए, बनिए को। वहां से क्या लिया, इमली की पुड़िया। तो यहाँ पे रख दीजिएगा, हमारे पास में कितना आ जाएगा, टाइम कांस्टेंट आपका थ्री सेकेंड निकल के आ गया। तो राइट ऑप्शन कितना आ गया हमारे पास में, ऑप्शन बी आपका राइट ऑप्शन है। चलो find the current I shown in the figure, जल्दी से बताएंगे सभी लोग क्या होगा। तो यहाँ पे इस तरीके के जो सर्किट्स हैं गाइस, आपको भतेरे सर्किट यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। सभी लोग बताएंगे फटाफट से, एवरीवन एवरीवन जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग जल्दी से बताएंगे गाइस, बिट फास्ट। चलो हाँ, पहले की बात अलग थी, आजकल तो कोई नहीं देता है ना। हम्म, चलो सही कह रही हूँ। तो अब देखो यहाँ पे भाई, हाँ वो बचपन के दिन थे ना, बचपन गया दिन गए है ना, और बातें गई साथ साथ में। तो अब देखो हमारे पास में क्या निकालना है, करंट I निकालना है तुम्हें, है ना। अब इस क्वेश्चन को तुमने जैसे ही देखा तुमको यहाँ पे लगा होगा हौवा, हौवा समझते हो ना, तो तुमको यहाँ पे कौन आया, यहाँ पे तुमको यहाँ पे है ना, तुमको यहाँ पे देखा बिल्लू भयंकर। और ये जो बिल्लू भयंकर इतना सिंपल था, तुमने यहाँ पे इसको ना गौर से देखा। तो मैंने क्या बताया हमेशा कि जब भी नेटवर्क तुमको देखे ना, देखो मगर प्यार से। तो यहाँ पे जैसे तुमने प्यार से देखा तो यहाँ पे क्या लगा तुमको कि ये वाला जो नोड एक्स मान लो है ना, तो के सी एल के वी एल कुछ दिमाग में आया, और यहाँ से क्या लगाया तुमने, के सी एल लगाया। के सी एल क्या कहता है, incoming current equal to outgoing current. Incoming कितना हमारा आई, और ये कितना हो गया हमारे पास में 0.4 आई हो गया हमारे पास में, ठीक है। तो और ये आउटगोइंग करंट कितना हमारे पास में 14 है, कितना आ गया आपके पास में यहाँ पे आई आ गया आपके पास में हमारा 14 डिवाइडेड बाय कितना आ गया आपका 1.4, ये ऊपर गया कितना आ गया 10 आ गया, ठीक है। तो हमारा राइट ऑप्शन कितना आ गया, ऑप्शन 10 आ गया ना, कुछ भी नहीं था। चलो अगला क्वेश्चन, अगले फिर से यहाँ पे मैं तुमको चेतावनी देता हूँ, अगला क्वेश्चन फिर से क्या है, बिल्लू भयंकर है आपका, ठीक है, बताएंगे। चलो बताएंगे फटाफट से यहाँ पे क्या होगा right option, bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताइए सभी लोग, जल्दी से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा क्वेश्चन है ना, दिल जीतने वाला क्वेश्चन है ना, बताएंगे गाइस सभी लोग यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन फिर से यहाँ पे गोल मटोल वाला है आपका, है ना। चलो जल्दी से बताएंगे गाइस क्या होगा, गोल मटोल वाला क्वेश्चन है।
सभी लोग जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा। इतना टाइम क्यों लगा रहे हो, कसम से बहुत सिंपल क्वेश्चन है ना, कसम से बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एटलीस्ट ट्राई तो करो। पीजीसीएल के लिए लाइव बैच कब से स्टार्ट होगा गौतम? आ, मैं शेड्यूल देके एक बार बताऊंगा आपको। देखो अब यहाँ पे अगर इस वाले क्वेश्चन को तुम लोग ध्यान से देख पाओ है ना, और मुझे लगता है तुम लोगों ने गलत आंसर दे दिया। देखो तो यहाँ से देखो, सबसे पहले यहाँ से करंट आया, यहाँ से करंट आया, यहाँ से करंट आया। अभी देखो ये शॉर्ट सर्किट नहीं माना जाता है ना, इसका माना जाता है कि ब्रांच फ्लेक्सिबल है, आप इसको उल्टा करके भी टांग सकते हो ना। इसी नेटवर्क को आप ऐसे करके ना उल्टा करके भी बना सकते हो। ऐसे करंट आया, ऐसे करंट आया, ऐसे करंट आया, ऐसे करंट आया, ऐसे करंट आया आपका, ठीक है। अब क्योंकि करंट हमारा कहाँ से कहाँ फ्लो होता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो होता है ना, तो कितना हो जाएगा हमारे पास में करंट, करंट की वैल्यू हो गई हमारे पास में I is equal to, ये हो गया आपका हंड्रेड माइनस कितना हो गया आपका चालीस, और यहाँ पे ये सब के सब कैसे लगे हुए हैं आपके, सबके सब सीरीज में लगे हुए हैं। कितना हो गया हमारे पास में ये चालीस हो गया आपका, सिक्सटी बाई कितना आ गया फोर्टी, तो सिक्स बाई फोर आ गया यहाँ पे ना, सिक्स बाई फोर कितना हो जाएगा दोस्तों आपका वन पॉइंट फाइव हो गया, वन पॉइंट फाइव एम्पियर करंट निकल आया। अब देखो ये कितना प्यारा क्वेश्चन बन गया है ना। अब इतना प्यारा क्वेश्चन बन गया कि पूछा गया यहाँ पे थर्टी ओम के अक्रॉस पूछा यहाँ पे, तो यहाँ पे थर्टी ओम के अक्रॉस वोल्टेज वी मान लीजिए, तो यहाँ पे जो वोल्टेज वी होगा कितना आ गया गाइस आपका, ये हमारे पास में आ गया आपका आई इंटू थर्टी, तो कितना आ गया आपके पास में वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फाइव इंटू कितना आ गया हमारा पैंतालीस आ गया ना, वन पॉइंट फाइव इंटू थर्टी, ठीक है। तो आपका राइट ऑप्शन आपके पास में निकल के आ गया। सिंपल है, सिंपल था कि नहीं था सिंपल बताओ, कुछ था बस अब देखने में मतलब थोड़ा सा लग रहा था कि हाई हाई टाइप का है ना, लेकिन अगर सच में देखा जाए तो सच में तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे सभी लोग जल्दी से। हम्म क्या होगा राइट ऑप्शन यहाँ पे सभी लोग बताएंगे। और यार एक बार ना यहाँ पे जो संख्या है प्लीज लाइक्स की संख्या ना ताबड़तोड़ तरीके से बढ़ा देंगे सभी लोग, है ना, एक बार हर हर महादेव, और सभी लोग जल्दी से प्यार से लाइक करेंगे यहाँ पे। लप्पू सा क्वेश्चन, हाँ बिल्कुल ही लप्पू सा क्वेश्चन था, है ना, वो बात अलग था कि तुम लप्पू से क्वेश्चन में लटक गए थे। बताएंगे फटाफट से क्या होगा दोस्तों अगले क्वेश्चन का ऑप्शन। सभी लोग गए, सभी लोग जल्दी से बताएंगे क्या होगा right option. Bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताएंगे क्या होगा। देखो अगर हम यहाँ पे बात करें इस वाले क्वेश्चन में, तो यहाँ पे हमारा जो रजिस्टिविटी और जो रिलेशन होता है रेजिस्टेंस में वो ये होता है ना, तो आर is equal to कितना हो जाएगा हमारे पास में, आर is equal to कितना होता है guys, rho L by A. तो यहाँ पे हमारा जो रो है गाइस, रो क्या कहलाता है आपका, रजिस्टिविटी। तो गाइस इसको अपन क्या बोलते हैं, it is also known as resistivity, resistivity, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो <clears throat> जो रजिस्टिविटी होता है गाइज आपका, रजिस्टिविटी है ना, तो यहाँ पे जो रजिस्टिविटी नथिंग बट इसको अपन क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइज इसको, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी गाइज इसको बोला जाता है, ठीक है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी बोला जाता है। अब ये जो रजिस्टिविटी होता है आपका, ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है आपका मटेरियल कंपोजिशन के ऊपर, यानी कि हमारा जो मटेरियल है गाइज आपका मटेरियल कैसा है, तो मटेरियल का जो कंपोजिशन है उसके ऊपर क्या करता है, ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पे कुछ भी तुम चेंज करते रहो उसको मैटर नहीं करता, हमारा लेंथ और डायमेंशन के ऊपर किस पे डिपेंड करेगा, मटेरियल के कंपोजिशन के ऊपर डिपेंड करेगा। चलो अगला ऑप्शन बताएंगे फटाफट से, यहाँ पे बताएंगे फटाफट से क्या होगा अगला क्वेश्चन। यहाँ पे गर्दा तोड़ाओ, bit fast guys. The RMS value of voltage V of t is equal to 8 plus 6. Oh my god, oh my god, इतना खतरनाक क्वेश्चन। चलो बताएंगे जल्दी से क्या होगा, सभी लोग एक बार बताएंगे प्यार से, प्यार से कहते हैं तुमको इंडिया वाले, बताओ तो जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट गाइस सभी लोग। देखो अब अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे ना आ, मैं तुम्हें सारे कॉन्सेप्ट बताता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन इस फॉर्म में भी हो सकता है ना, इसमें भी हो सकता था eight plus six sine three T है ना, इस फॉर्म में भी हो सकता था। तो डजेंट मैटर हमारा साइन के फॉर्म में या फिर कॉस के फॉर्म में मैटर नहीं करता आपके पास में, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो इफेक्टिव वैल्यू होता है, इफेक्टिव वैल्यू को अपन क्या बोलते हैं, आरएमएस वैल्यू बोलते हैं। तो अब देखो यहाँ पे जो पहला सिग्नल है आपके पास में, ये वाला सिग्नल, ये कौन सा आपका डीसी सिग्नल है और ये कौन सा सिग्नल है तुम्हारा एसी सिग्नल है। तो यहाँ पे इसका कितना हो जाएगा हमारा, डीसी के केस में सब कुछ सेम ही होता है, तो मीन का स्क्वायर ले लीजिए, और ये कौन सी value, it is a maximum value है ना, तो कितना हो जाएगा मैक्सिमम का आरएमएस, मैक्सिमम बाई रूट टू, और इसका मीन का स्क्वायर कर दीजिए, वो पूरे का रूट मीन स्क्वायर निकाल दीजिएगा। कितना आ जाएगा हमारे पास में गाइस, ये ये आपका निकल के आ गया हमारे पास में, सो इट विल बी 64, और ये कितना हो गया 36, और ये कितना हो गया हमारे पास में 80 हो गया। तो कितना निकल के आ गया हमारे पास में, स्क्वायर रूट ऑफ 82 निकल के आ गया। तो राइट ऑप्शन कितना आ गया हमारे पास में, 82 ऑप्शन आ गया आपके पास में, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो अगर जैसे मान लो ये वाला क्वेश्चन है ना, तुमको एक एक्स्ट्रा जानकारी दे रहा हूँ। अगर यहाँ पे ये सिग्नल हमारा eight plus six cos T, अगर हमारे पास में ये आपका जो सिग्नल है कहाँ से पास होता है, दो इंस्ट्रूमेंट से पास होता है, एक पास होता है आपका पीएमएमसी से और दूसरा पास होता है गाइस आपका मूविंग आयरन से ना, इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिलता है। तो पीएमएमसी किसको रीड करता है, सिर्फ डीसी को ना, तो पीएमएमसी का रीडिंग कितना हो जाएगा हमारा, 8 हो जाएगा। और यहाँ पे जो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है किसको वैल्यू करते हैं, एसी प्लस डीसी दोनों को, तो इफेक्टिव आरएमएस वैल्यू को रीड करेंगे। तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट्स की जो रीडिंग है वो कितनी हो जाएगी, स्क्वायर रूट ऑफ 82 हो जाएगी, ठीक है। क्लियर हुआ गाइस? अगर इस तरीके का क्वेश्चन आए तो गर्दा उड़ाकर आना, ओके। चलो बताइए अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे आशीष, सौरभ, मंजू, अंकित, सुजाता, भानु, हाँ सुचि, आर के, सभी लोग बड़ी ऑप्शन दे रहे हैं। हम्म, अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे इसी बात पे क्या होगा, जल्दी से गाइस फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। सभी लोग जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग बिटफास्ट गाइस जल्दी से बताएंगे क्या होगा right option. Bit fast guys, bit fast जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट ऑप्शन। तो अब देखो यहाँ पे अगर इस वाले क्वेश्चंस की हम लोग बात करें है ना, तो इस वाले क्वेश्चंस में देखो क्या होगा कि जैसे हमारे पास में जो नोडल एनालिसिस है आपका है ना, नोडल एनालिसिस, तो बेसिकली जो नोडल एनालिसिस है गाइस, नोडल एनालिसिस क्या बताता है हमारे पास में, ये बताता है आपको guys it is the combination of the KCL plus Ohm's law. क्या बताता है गाइस ये हमारा KCL plus Ohm's law के बारे में आपको बताता है। तो अगर मान लीजिए नोडल एनालिसिस में तुम्हारे पास टोटल नंबर ऑफ नोड कितने हैं एन, तो यहाँ पे कितने की जरूरत पड़ेगी इक्वेशंस को, आपको एन माइनस इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी, है ना। तो क्या होगा आपका यहाँ पे one less than the number of loop और one less than the number of nodes, तो जितने नोड होंगे वहां पे क्या होगा, एक आपको कम की जरूरत पड़ेगी। चलो बताएंगे अगला question. For series RLC circuit power factor lower power frequency, very very important, very very important question, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन का कौन आंसर देगा, वही होगा आज के टॉफी का हकदार, मतलब यहाँ पे वही होगा आज की चॉकलेट का हकदार। तो बताएंगे जल्दी से यहाँ पे कौन बताएगा, सुनील, हनीमा, अभिषेक, राहुल, जॉय, अंकित, आकाश, कौन बनेगा यहाँ पे चैंपियन? चलो बताएंगे जल्दी से क्या होगा ऑप्शन। <clears throat> बिट फास्ट गाइस जल्दी से बताएंगे क्या होगा। अब ये क्वेश्चन देखने में बस आ, मतलब लग तो मुझे भी काफ़ी प्यारा रहा है ना, और यहाँ पे लेकिन कुछ लोगों ने ऑप्शन बताया भी है। चलो वेरी नाइस है ना, क्या बात है ना, दिल जीत लिया तुम लोगों ने। देखो तो यहाँ पे अगर हम बात करें किसके बारे में, हाफ पावर फ्रिक्वेंसी, तो अच्छा एक बार ये समझ तो लो होता क्या है ना। तो अब देखो यहाँ पे हाँ, यहाँ पे हम लोग ग्राफ ड्रॉ करेंगे किसके किसके बीच में, करंट और फ्रिक्वेंसी के बीच में ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो हमें पता है कि अच्छे काम करो, यहाँ पे ये जो फ्रिक्वेंसी की लाइन है ना, यहाँ पे कहीं भी किसी भी पॉइंट पे मान लीजिए हमारा क्या है ओमेगा आपका यहाँ पे नॉट, सॉरी ओमेगा नॉट हमारा क्या है यहाँ पे रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी है। तो ओमेगा नॉट क्या है गाइज आपका रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी, ठीक है। So omega is your resonant frequency. तो यहाँ पे जो रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी है, तो रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी पर आपको पता है हमारा इंपीडेंस कितना होता है गाइस, आर मिनिमम के इक्वल होता है। तो यहाँ पे करंट कितना होगा गाइस, तुम्हारा मैक्सिमम करंट होगा, ठीक है। तो अब देखो जब मैक्सिमम करंट होगा यहाँ पे, तो इस तरीके का ग्राफ बनेगा आपका, ठीक है। और यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे करंट कैसा होगा तुम्हारा, मैक्सिमम होगा, है ना। सो मैक्सिमम करंट होगा हमारे पास में, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे मैंने क्या किया, ये आपका कौन सा रीजन आया, बिलो द रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी, और ये कौन सा रीजन आ गया हमारा, एबव द रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने क्या किया कि यहाँ पे दोनों फ्रिक्वेंसी पे कॉमन इंटरसेक्ट पॉइंट ले लिया है ना, दोनों फ्रिक्वेंसी पे कॉमन इंटरसेक्ट पॉइंट ले लिया, और यहाँ पे हमको क्या मिल गया, फ्रिक्वेंसी का यहाँ पे आपको इंटरसेक्शन देखने को मिल गया। तो ये जो फ्रिक्वेंसी का इंटरसेक्शन पॉइंट है ये कहलाता है लोअर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी, और ये एबव द रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी तो ये क्या कहलाता है हमारा upper cut off frequency. So ये हमारा ओमेगा वन हो गया, that is the lower cut off frequency, और ये कौन सा पॉइंट हो गया बेटा आपका omega two, that is the upper cut off frequency, ठीक है। तो जब यहाँ पे ओमेगा नॉट का वैल्यू निकालोगे ना, तो ओमेगा नॉट कितना होता है आपका, resonant frequency is nothing but geometrical mean of the, यानी कि multiplication square root of the lower cut off frequency and upper cut off frequency. अब देखो जो हमारा बिलो रेजोनेंट है आपका ना, बिलो रेजोनेंट, तो हमारा जो बिलो रेजोनेंट है यानी कि ओमेगा हमारा क्या है, omega is less than the omega naught, है ना। तो यहाँ पे हमारा जो कैपेसिटेंस है ये डोमिनेट करता है किसके ऊपर, इंडक्टेंस के ऊपर डोमिनेट करता है। और यहाँ पे हमारा जो पावर फैक्टर निकलता है, पावर फैक्टर एंगल ये कितना निकलता है आपका 0.707। अब क्योंकि इंडक्टर लीड कर रहा है या सॉरी कैपेसिटर लीड कर रहा है, तो नेचर कैसा होगा हमारे पास में, लीडिंग पावर फैक्टर हो जाएगा। सिमिलरली इस वाले रीजन में, यहाँ पे इस वाले रीजन में यहाँ पे ओमेगा टू है, ओमेगा टू वाले रीजन में यानी कि अपर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी में आपका जो इंडक्टर होता है ये क्या होता है, ग्रेटर देन होता है एक्सी। तो यहाँ पर भी पावर फैक्टर कितना होता है आपका 707 ही होता है, लेकिन नेचर कैसा होता है, नेचर आपका बदल जाता है। तो अपर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी पे आपका कैसा हो जाएगा, लैगिंग पावर फैक्टर, और लोअर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी पे कैसा हो जाएगा, लीडिंग पावर फैक्टर। रीजन तुम्हारे सामने है। मजा आया, मजा आया कि नहीं आया बताएंगे फटाफट से। क्या बात कर रहे हैं धनुराज यार, तुम लोग यहाँ पे आओ ऑफिस में ना, तुम लोगों के लिए भंडारा करवा देंगे यार, चॉकलेट का छोटी मोटी चीजें है ना, भंडारा हो जाएगा तुम लोगों के लिए। चलो अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे सभी लोग जल्दी से, क्या होगा राइट ऑप्शन, सभी लोग है ना जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा right option. A series RLC circuit है या रेजिस्टेंस दे रखा है, इंडक्टिव रिएक्टेंस दे रखा है, what is the phase angle of the effective impedance. अच्छा इंपीडेंस निकालना है तुमको और यहाँ पे सारी चीजें पता है, बताएंगे फटाफट से। uh, सौरभ जो आप बात बोल रहे हैं ना थ्री डीबी वाला, उसको क्या बोलते हैं, nothing but that is the gain, है ना। गेन क्या होता है हमारा, one by root two times of the maximum gain.
अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें सीरीज आरएलसी सर्किट की, है ना, तो जो सीरीज आरएलसी सर्किट होता है, तो सीरीज सॉरी आरएल सर्किट है ना, तो इंपीडेंस कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा हमारे पास में R square plus X L square, है ना। तो यहाँ पे कितना दे रखा है, पाँच और पाँच दे रखा है दोनों, तो कितना हो जाएगा पच्चीस पच्चीस पचास हो गया, पचास का स्क्वायर रूट यानी कि सेवन, तो लगभग सेवन पॉइंट जीरो सेवन है ना। तो ये हमारे पास में क्या आ गया, इंपीडेंस आ गया। नाउ अब यहाँ पे आपका जो एंगल होता है, एंगल क्या होता है guys, it is given by tan inverse X upon R, है ना। तो दोनों की वैल्यू सेम है हमारे पास में, कितना आ जाएगा यहाँ पे थीटा आपका 45 आ जाएगा। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा हमारे पास में 7.07 और जो एंगल है कितना आ जाएगा हमारे पास में 45। नेचर कैसा होगा आपका, ऑब्वियसली लैगिंग होगा हमारे पास में ना। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे सभी लोग, यहाँ पे क्या होगा, what will be the average value of the sawtooth waveform shown in the below, बताएंगे क्या होगा। हम्म, बिट फास्ट सभी लोग बताएंगे दोस्तों क्या होगा अगला question, what will be the waveform, है ना। तो यहाँ पे एवरेज वैल्यू पूछी गई है। हालांकि देखो ये क्वेश्चन मैंने एवरेज वैल्यू के लिए नहीं डाला यहाँ पे, एवरेज वैल्यू तो मैं से यहाँ पे आ, सभी लोग बता ही देंगे ऑलमोस्ट, है ना। अब यहाँ पे अगर मान लीजिए यही क्वेश्चन किसके लिए आ जाए, आरएमएस के लिए आ जाए ना, तो थोड़ा सा यहाँ पे बात बनती है हमारी, है ना। अब देखो यहाँ पे आ, सबसे पहले अगर बात करें एवरेज की, तो जो एवरेज होता है, एवरेज तो हमारा सिंपल ही होगा आपका, है ना। एवरेज तो क्या होगा, सिंपल ही होगा तुम्हारा ना। तो एवरेज देखो क्या होगा हमारे पास में, area divided by time period, है ना। तो कितना आ गया हमारे पास में one upon two B into H, है ना, ये आ गया हमारे पास में। तो अब यहाँ पे ये आपके पास में कितना आ गया, डिवाइडेड बाय कर दीजिए, यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा one by two, so it will be hundred आ गया आपके पास में, ठीक है। चलो तो अब यहाँ पे लेकिन मान लीजिए इसका आरएमएस वैल्यू पूछा है ना, यहाँ पे अगर तुम्हें पूछा है इसका आरएमएस वैल्यू, या फिर हमारे पास में मान लीजिए ये वाली वेव फॉर्म भी हो सकती है, अगर इसकी जगह वेव फॉर्म ना ये भी हो सकती है, तो दोनों के लिए सेम ही बताऊंगा मैं, दोनों के लिए सेम होता है ना। मान लीजिए ये वाली वेव फॉर्म भी हो सकती है, ठीक है, सेम टाइम पीरियड के लिए। तो अब यहाँ पे जो आरएमएस वैल्यू होती है गाइस इसकी करंट की या वोल्टेज की आरएमएस वैल्यू, ये कितनी होती है guys, it is given by V M by root three, ठीक है। और अगर तुमसे मान लो यहाँ पे पावर कैलकुलेशन पूछा जाता है, तो पावर कैलकुलेशन आपको पता है किससे कैलकुलेट करते हैं, हमेशा आरएमएस वैल्यू से। तो I R M S square into क्या हो जाएगा, या फिर हमारा कितना हो जाएगा V R M S square by R से ही आप यहाँ पे इसको निकाल सकते हो, ठीक है। तो in case of power calculation ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। For a network Thevenin equivalent VTH आपको दे रखा है, आरटीएच आपको दे रखा है। If network is shunted by another 50 ohm resistance, 50 ohm load, ठीक है, what will be the new Thevenin equivalent of the circuit. अच्छा बताएंगे इस फटाफट से क्या होगा right option. Bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताएंगे एवरीवन। हम्म आई थिंक यहाँ पे network is shunted by 50 ohm.
चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा हमारे पास में। एवरीवन एवरीवन, हम्म, देखो तो यहाँ पे ना आ, सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे ना ये जो टेन ओम लग रहा है ना, ये टेन ओम जो है यहाँ पे I think कितना होना चाहिए आपका, टेन की जगह, सॉरी फिफ्टी की जगह यहाँ पे टेन होना चाहिए I think so. I think there is a some mistake जो मुझे लग रहा है इस केस में। uh, यहाँ पे गाइज uh, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे फिफ्टी है ना, यहाँ पे फिफ्टी है, यहाँ पे फिफ्टी है, ठीक है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है यहाँ पे, I checked, मैंने चेक कर लिया गाइज, यहाँ पे ये फिफ्टी है गाइज आपका, ठीक है, ये फिफ्टी है। चलो तो अब देखो, अब तो हमें दिख रहा है चीज़ें सीधा पचास और पचास किस में आ जाएंगे हमारे पैरेलल में आ गए हमारे पास में, ठीक है। तो कितना आ गया आपका पच्चीस आ गया, और जो वोल्टेज है वोल्टेज यहाँ पे आधा आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, वोल्टेज डिवीजन रूल लग जाएगा ना, तो कितना हो जाएगा guys V T H by two हो जाएगा। कितना हो जाएगा five volt and twenty five है ना। यहाँ पे इसको करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे इसको करेक्ट कर लीजिएगा ना, क्योंकि दस और पचास के साथ में कोई और ऑप्शन तो आपका नहीं आएगा निकल के, ठीक है। तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, ये आ जाएगा आपके पास में। The frequency of instantaneous power in a purely capacitive circuit, the frequency of instantaneous power, चलो बताएंगे फटाफट से। उस क्वेश्चन को थोड़ा सा गाइस करेक्ट कर लीजिएगा, ऑप्शन मैच नहीं करेंगे जिनका ऑप्शन बी सी आ रहा था विदाउट गलत आ रहा था, है ना। दस और पचास के साथ में पच्चीस कैसे आ सकता है तुम्हारा रेजिस्टेंस। चलो मैंने कंफर्म कर लिया है ना क्वेश्चन को, यहाँ पे मैंने दोबारा से रीचेक करा लिया और वहाँ पे फिफ्टी था, ठीक है, फिफ्टी कर दीजिए उसको। The frequency of instantaneous power in a purely capacitive circuit, purely capacitive circuit में क्या होगा। गुड इवनिंग एंजल, लेकिन क्लास जो है छः बजे से होती है, इतना लेट आ रही हो। चलो बताएंगे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। देखो अब यहाँ पे हम बात करें इंस्टेंटेनियस फ्रिक्वेंसी के बारे में, है ना, तो हमारे पास में जो इंस्टेंटेनियस पावर होगा P of T, P of T का वैल्यू बेटा वैल्यू कितना होगा गाइस, ये होगा आपका V of T into I of T, ये होगा कि नहीं होगा हमारे पास में ना। तो अब जैसे मान लीजिए हमारे पास में आर एल सी सर्किट है ना, चाहे रेजिस्टेंस हो चाहे कैपेसिटेंस हो चाहे हमारे पास में कैसा हो कोई सा भी सर्किट हो ना, इवन आपका कौन सा सर्किट हो गाइस, आपका आर एल सर्किट हो या फिर हमारे पास में आर सी सर्किट हो, तो हमारे पास में जो आपकी पावर फ्रिक्वेंसी निकलती है गाइस हमेशा, है ना, इंस्टेंटेनियस पावर फ्रिक्वेंसी क्या निकलती है गाइस आपकी two times of the voltage frequency और two times of the current frequency. Even though यहाँ पे कोई सा भी सर्किट बना रहा है, हमको इतना सा फर्क नहीं पड़ता है ना। चलो ठीक है, दुनिया जाए यहाँ पे बाहर में, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। पावर फ्रिक्वेंसी हमेशा क्या निकलेगी, two times of voltage frequency और two times of the current frequency. तो क्या हो जाएगा हमारा, double the frequency of the applied voltage, ठीक है। हम्म, आगे चलेंगे। Three phase star connected balance load आपको दे रखा है और क्या पूछा है, डिटरमाइन द पावर फैक्टर। चलो गर्दा उड़ा देंगे सभी लोग इस वाले क्वेश्चन का तो, है ना, मतलब ये वाला क्वेश्चन तो बचना नहीं चाहिए आप लोगों से, ये वाला क्वेश्चन तो बिल्कुल भी नहीं बचना चाहिए आप लोगों से। मतलब अगर ये वाला क्वेश्चन तुम लोगों ने छोड़ दिया तो गलत बात हो जाएगा ना, मतलब ब्रेकअप कर लिया जाएगा। क्या बात कर रहे तुम। चलो बताइए अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा, three phase star connected balance load. अब देखो यहाँ पे ना, ये जो थ्री फेज है, ये फोर फेज है, छप्पन फेज है ना, ये छप्पन फेज छप्पन मेल तुमको काय के लिए दिए गए, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया गया। किसके लिए, कंफ्यूज करने के लिए दिया गया तुम्हें। अब यहाँ पे जब सिंपल सी बात है यार, तुमने मतलब हमें इंपीडेंस दे दिया तो हमें यहाँ पे तुम कहोगे कि मास्टर साहब ने इंपीडेंस ट्रायंगल पहले ही बता रखा था ना, इंपीडेंस ट्रायंगल पहले ही बता रखा था। ये क्या हो गया हमारे पास में आर, ये क्या हो गया आपका एक्स, और ये क्या हो गया हमारे पास में जेड। पावर फैक्टर कितना हो जाएगा कॉस फाइव, तो कॉस फाइव नथिंग बट कितना होता है गाइस आपका आर अपॉन जेड होता है हमारे पास में। रेजिस्टेंस कितना दे रखा है तुम्हें दे रखा है चार, और इसका मॉड ऑफ जेड कितना हो जाएगा R square plus X square, यानी कि पाँच, पच्चीस का स्क्वायर रूट है ना, कितना आ गया हमारे पास में जीरो पॉइंट एट लैगिंग। तो राइट ऑप्शन कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट एट लैगिंग। हम्म, आगे चलेंगे। The form factor of alternating quantities. चलो यार है ना, कोई बात नहीं है ना, होता रहता है ना, बड़े बड़े आ, अच्छा, क्या, क्या डायलॉग था यार, भूल गया ना, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है सेन्योरिटा, ठीक है। चलो तो इस तरीके के यहाँ पे ना क्वेश्चंस तुमको देखने को मिल जाएंगे। चलो बता दो बस तुम लोग आंसर बता दो यहाँ पे सभी लोग, और जिन्होंने लाइक एंड शेयर नहीं किया तो please do like and share everyone. तो मेरे जिगर के टुकड़ों, हाँ बताओ तो क्या होगा यहाँ पे राइट ऑप्शन, दन्नाटे से बताओ तो फटाफट से। देखो अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमारे पास में जो फॉर्म फैक्टर होता है आपके पास में एफ एफ है ना, तो फॉर्म फैक्टर क्या होता है guys, it is the ratio of the R M S value to the average value, ठीक है। और यहाँ पे बात करें साइनोसोइडल फुल वेव के केस में तो कितना होता है हमारे वन पॉइंट वन होता है। और यहाँ पे अगर बात करें किसके बारे में, स्क्वायर वेव के बारे में ना, किसके बारे में बात करें, स्क्वायर वेव के बारे में बात करें तो आपको पता है स्क्वायर वेव के केस में आरएमएस और मैक्सिमम दोनों हमारे क्या होती है, सेम होता है ना, तो आरएमएस और average both are the same. तो स्क्वायर के केस में आपका जो फॉर्म फैक्टर है, फॉर्म फैक्टर कितना आ जाता है आपका वन निकल के आ जाता है। चलो अगला क्वेश्चन है, find the current I flowing towards the node in the circuit shown in the below. तो बताएंगे यहाँ पे जो आपका जो करंट है, करंट I आपसे पूछा जा रहा है सभी लोग।
हाँ और क्या, अब पूरा जिगर बन जाओ फिर, अगर टुकड़ा नहीं बनना है तो, है ना। चलो तुम आज से तुम सब लोग मेरा पूरा जिगर हो फिर, है ना। तो यहाँ पे इसी बात पे बताओ, फटाफट से गर्दा उड़ाओ, इतनी अच्छी तुमको गुड न्यूज़ सुनाई है। और आज हम लोग करेंगे पिज़्ज़ा पार्टी। आप कहोगे सर कहीं से, तो जो लोग यहाँ पे आसपास रहते हैं देखो वो लोग आ जाओ, और जो लोग नहीं आ सकते उनको किया जाएगा यूपीआई, है ना। बढ़ता हमारा भारत देश, तो हमारे प्यारे भारत में ना यूपीआई आजकल काफ़ी प्रचलित है, तो तुम लोगों को यूपीआई किया जाएगा, ठीक है। और पिज़्ज़ा लेकिन बड़ा वाला नहीं मिलेगा, है ना, वो जो चालीस पैंतालीस रुपये वाला आता है सिर्फ वही मिलेगा आज। चलो बताएंगे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा ना, जस्ट किडिंग गाइस। तो यहाँ पे देखो ना, जब कभी भी तुम्हें ऐसे ख्यालात आए तुम्हारे मन में, है ना, तो जब भी तुम्हारे मन में ऐसे ख्यालात आए तो तुम लोग क्या करोगे, तुम लोग यहाँ पे दुम दबा के भाग लोगे। अब देखो यहाँ पे सिंपल सा ये जो तुमको चक्रव्यूह दिखाई दे रहा है, तुम यहाँ पे कौन बन जाओ, अर्जुन बन जाओ, है ना, क्योंकि तुमको सातों द्वार खोलने आने चाहिए। तो यहाँ पे केसीएल बाबा क्या कहते हैं कि किसी भी नोड के ऊपर इनकमिंग करंट किसके इक्वल होता है, आउटगोइंग करंट के इक्वल होता है, जितना पैसा आएगा उतना ही चला जाता है हमारे पास, है ना। तो यहाँ पे इनकमिंग करंट कैसा हमारे पास में आई, और इसके बाद देखिए कौन सा हमारा वन एम्पियर और कौन सा हमारे पास में चार एम्पियर, ठीक है। ये हमारे इनकमिंग करंट है। आउटगोइंग करंट कौन से हमारे पास में, दो एम्पियर, तीन एम्पियर और यहाँ पे चार एम्पियर, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारे पास में कितना आ गया, पाँच से पाँच कट गया, कितना आ गया आपके पास में, ये फाइव एम्पियर आ गया, ठीक है। तो राइट ऑप्शन कितना हो गया हमारे पास में, ऑप्शन फाइव। ज़्यादा एम्पियर नहीं खाना चाहिए, ज़्यादा लोड नहीं लेना चाहिए, शांति में रहना चाहिए और कम एम्पियर लेना चाहिए। चलो बताएंगे यहाँ पे, चलेगा वो भी, क्या बात है ना, क्या बात है, तुम तो सच में मतलब मेरे जिगर के टुकड़े नहीं पूरे जिगर बन गए अब तो। चलो बताएंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे देखो एंजल, आरती, गौरव, सौरभ एंड शुभम, अभिषेक, सभी लोग गर्दा उड़ा रहे हैं। Consider the following two statement. यहाँ पे कितने स्टेटमेंट दिए गए तुम्हें, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताएंगे फटाफट से। यार मतलब धर्मराज देख रहा है यार, दिल तोड़ दिया तूने आज यार, है ना, मतलब ऐसी बातें करेगा जब हम कह रहे हैं कि यहाँ पे तुम आ जाओ, है ना, पक्का मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ, मैं चाहो तो नंबर दे दूँ मैं यहाँ पे तुम्हें अपना, है ना। तो मैं वेट कर रहा हूँ यहाँ पे Unitech cyber park sector thirty nine Gurgaon near the Huda city centre, तुम लोग आ जाओ। यहाँ पे बगल में डोमिनोज है आपका साइबर पार्क में, है ना, यहाँ पे डोमिनोज पिज़्ज़ा हट दोनों ही चीज़ है ना, तुम लोग जहाँ पे कहोगे ना वहाँ पे भंडारा होगा, ठीक है। चलो बस आ जाओ तुम लोग। चलो अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग इस वाले क्वेश्चन की बात करें तो Kirchhoff junction law follow the conservation of charge, ये ठीक बात है आपका यहाँ पे, है ना, क्योंकि हमारा I is equal to कितना होता है, क्यू अपॉन टी होता है, तो हमारा जो केसीएल है, केसीएल क्या करता है, लॉ ऑफ चार्ज कंजर्वेशन को फॉलो करता है ना। Kirchhoff law, Kirchhoff loop law है ना, किरचॉफ लूप लॉ का मतलब ही होता है केवीएल है ना, किरचॉफ वोल्टेज लॉ, क्योंकि यहाँ पे हमारा केवीएल क्या बताता है, voltage around the loop is zero.
For conservation nature of electric field. देखो यहाँ पे ना इलेक्ट्रिक फील्ड को तुम लोग देखे यहाँ पे थोड़े से संशय में पड़ जाओगे। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो यहाँ पे आपका जो वोल्टेज है, वोल्टेज कितना होता है गाइस, ये होता है आपका nothing but D W upon D Q, ये होता है हमारे पास में ना। तो नथिंग बट इसको अपन क्या लिख सकते हैं, एनर्जी अपॉन चार्ज। तो ये कितना हो गया हमारे पास में guys, energy divided by charge. Ultimately यहाँ पे क्या निकल के आ गया, फिर से चार्ज निकल के आ गया आपका, है ना। और चार्ज इज नथिंग बट क्या होता है, Q is equal to N E होता है। और इसकी वजह से क्या देखने को मिलता है आपको, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये देखने को मिलती है ना। Charge is responsible for the electric field. तो दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे ठीक ऑप्शन है आपका, है ना, गलत ऑप्शन कोई नहीं है, दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे कैसे हैं, ठीक ऑप्शन है आपके, ठीक है। मजा आया, मुझे पता था तुम लोग है ना यहाँ पे पक्का गर्दा उड़वाओगे अपना इस वाले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे फटाफट से। हाँ तो तुम आ जाओ धर्मराज, है ना, तुमको किसी ने मना किया है क्या? चलो तो इस बार ना पक्का सिलेक्ट होके आना, ठीक है, hundred and one percent select आना, और तुम्हारे लिए बेस्ट विशेष है, hundred and one percent select होके आना, ठीक है। हद है मतलब यार कुछ भी नहीं होगा, बस ये लालच। अरे नहीं है बेटा, लालच नहीं है वर्षा, है ना, ट्रस्ट मी। यहाँ पे आओ तो सही तुम लोग। आप बताओ आप क्या करेंगे, आपका मतलब यहाँ पे है ना अपना हनुमान जी की तरह मतलब सीना फाड़ के दिखा दे कि नहीं पार्टी होगा पक्का होगा। अब तुम लोग मान ही नहीं रहे तो हम क्या करें बताओ, इसमें हमारा तो क्या कसूर है ना, तो हमारा कोई कसूर नहीं है इसमें। अब देखो यहाँ पे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा। अब देखो यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन का हमें क्या निकालना है, ए और बी से आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है ना। तो इक्विवेलेंट पॉइंट से रेजिस्टेंस जब निकालोगे तो ये जो गिवन करंट सोर्स है इसको अपन क्या कर देंगे, ओपन सर्किट कर देंगे। क्या कर देंगे दोस्तों, given current circuit current source को अपन ओपन सर्किट कर देंगे ना। तो अब यहाँ पे देखो हमारे पास में जैसे तुमने इसको देखा ना, नाउ अब देखो ये और ये है ना, 20 और 30 ये हमारे किसमें आ गए सीरीज में, और ये अपने आपस में सीरीज में आ गए, ठीक है। तो हमारे पास में अब जो यहाँ पे आर ए बी होगा तो आर ए बी कितना आ गया हमारे पास में, सो थर्टी, और ये कितना हो गया आपका थर्टी इंटू वन ट्वेंटी, और नीचे कितना आ गया हमारे पास में वन फिफ्टी आ गया, ठीक है। So it will get cancel out. अच्छा इससे काट दो यहाँ पे, उससे मत काटो। सो, अपने पास में क्या निकल के आ गया हमारे पास में, सो एक सौ बीस हो गया, और यहाँ से कट गया हमारा तिरपन पंद्रह हो गया, तो कितना आ गया आपका वन डिवाइडेड बाई टू, तो कितना आ गया हमारा पाँच दूनी दस, लगभग लगभग कितना आ रहा है आपका गाइज यहाँ पे ट्वेंटी फोर आ रहा है ना, चौबीस आ रहा होगा आपका, है ना, हाँ चौबीस आ रहा होगा आपका, ठीक है, पाँच सौ के बीस। तो राइट ऑप्शन कितना आ गया, option D is the right option. चलो आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे <clears throat> हाँ तुमसे मुझे बस यही उम्मीद थी, है ना, तुम यही करोगे। अब तुम स्वाद वाले मुक्के खाओगे, है ना, मतलब जो यहाँ पे बगल देख रहे हैं मतलब तुम लोग, है ना, मतलब जो इंसान बगल में रहता है वो कहे कि गूगल पे कितना आलसी इंसान हो गया ना, मतलब ऐसे लोगों को सिर्फ स्वाद वाले मुक्के मिलने चाहिए। चलो अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे जल्दी से, क्या होगा। <clears throat> According to Milliman's theorem, if there is an N current source with N internal resistance respectively in a series, then these uh, source are replaced by। दोस्तों जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन। सभी लोग बिट फास्ट बिट फास्ट। तो यहाँ पे प्रियंका सौरभ दोनों ने ऑप्शन बता दिया है, बाकी मेरे जिगर के टुकड़ों सभी जल्दी से बताओ। अब देखो हमारे पास में जो मिलीमैन्स थ्योरम है, तो मिलीमैन्स थ्योरम क्या कहता है कि यहाँ पे अगर हमारा कोई नेटवर्क है and network having N voltage source in parallel और करंट सोर्स है ना, लाइक this है ना, इस तरीके से जेड वन यहाँ पे मान लीजिए, और इस तरीके से यहाँ पे आपके पास में क्या है, नंबर ऑफ वोल्टेज सोर्स यहाँ पे लगे हुए हैं आपके, ठीक है, in series with their resistance like this, और ये एन नंबर ऑफ लगे हुए हैं हमारे। और सिमिलरली क्या लगे हैं, मान लीजिए यहाँ पे करंट सोर्स आपके पैरेलल में लगे हुए हैं, तो इसका जो इक्विवेलेंट होगा वो क्या होगा गाइस, इक्विवेलेंट ये होगा equivalent voltage source in series with their impedance, या फिर इसका जो इक्विवेलेंट सोर्स क्या होगा गाइस, इक्विवेलेंट सोर्स होगा इसका current source in parallel with their equivalent resistance, ठीक है। तो हमारे पास में ये आपका निकल के आ जाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, single current source I in parallel to the R. तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास में, option C is the right option. Okay, an AC source is delivering a power to a complex and ZS आपको दे रखा है और पूछा कि यहाँ पे जो एमपीटी है, एमपीटी के लिए क्या कंडीशंस आपकी एग्जिस्ट करेंगी, बताएंगे फटाफट से सभी लोग यहाँ पे क्या कंडीशन एग्जिस्ट करेंगे एमपीटी के लिए। एवरीवन क्या कंडीशन यहाँ पे एग्जिस्ट करेंगे एमपीटी के लिए, सभी लोग बताएंगे फटाफट से। हम्म जल्दी से बताएंगे दोस्तों, bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताएंगे क्या होगा। शाबाश, बहुत ही अच्छे है ना, बहुत ही अच्छे। हाँ, अब देखो यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन में अगर हम बात करें एमपीटी के लिए ना, तो एमपीटी हमारी दो तरीके से यहाँ पे डिफाइन होती है। किसके लिए, एक होता है हमारा एसी के लिए और दूसरा होता है हमारे पास में डीसी के लिए, है ना। तो यहाँ पे अगर हम बात करें फोर डीसी, फोर डीसी, तो डीसी में हमें पता है कि क्या होता है, आपका जो आरएल है, आरएल किसके इक्वल होता है हमारा, आरटीएच के इक्वल होता है ना। आर एस, आरटीएच की जगह आरएस भी ले सकते हैं, नो इशू है ना। अब देखो यहाँ पे मान लीजिए हमारे पास में एसी सर्किट है, यहाँ पे आपके पास में क्या है गाइस, एसी सर्किट है। तो जो एसी सर्किट है यहाँ पे, एसी सर्किट में ये आपका इंपिडेंस लगा हुआ है हमारे पास में, ठीक है, ये इंपिडेंस लगा हुआ है और ये हमारा वोल्टेज हो गया, ये आपका क्या हो गया, जेड टी एच हो गया, और ये हमारे पास में कितना हो गया गाइस, ये जेड एस, जेड एल हो गया आपका, ठीक है। अब देखो एसी के केस में यहाँ पे जो जेड एल का वैल्यू है, तो Z L is having R plus J X L है, दोनों ही होगा हमारे पास में, होगा कि नहीं होगा ना। तो अब यहाँ पे इन this case जब आप वैल्यू निकालोगे तो जो आर एल का वैल्यू निकलता है दोस्तों, ये किसके इक्वल निकलता है हमको, आर टी एच के इक्वल निकलता है।
और जो एक्स एल का वैल्यू है किसके इक्वल निकलता है, हमको minus of X T H के इक्वल निकलता है, किसके, minus of X T H के इक्वल निकलता है। तो अब यहाँ पे हमारे पास में जो वैल्यू होती है जेड एल की क्या होती है, R L plus J X T H, तो आर एल का वैल्यू किसके हो गया, आर टी एच के इक्वल आ गया, और ये कितना आ गया हमारे पास में minus of J X T H के इक्वल आ गया, जो कि इसका क्या आ रहा है, अपोजिट आ रहा है ना, जो कि क्या आ रहा है, इसका अपोजिट आ रहा है। तो यहाँ पे इसका मतलब होता है गाइस कॉन्जुगेट है ना, तो कॉन्जुगेट में क्या होता है हमारे पास में माइनस का प्लस और प्लस का माइनस हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आपको एसी के केस में मैक्सिमम पावर ट्रांसफर करनी है कहाँ पे, सोर्स से लेके लोड की तरफ, तो आपकी जो यहाँ पे <laughs> इंपीडेंस है वो क्या होनी चाहिए, conjugate of the source impedance होना चाहिए। तो ऑप्शन कितना आ जाएगा, option C is the right option. अगला क्वेश्चन बताएंगे, magnetic flux per pole in sorry magnetic flux per unit area is called. भैया ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। चलो यहाँ पे मेरे लाल जल्दी से बताएंगे क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन सभी लोग। चलो बताएंगे जल्दी से दोस्तों क्या होगा right option, magnetic flux, magnetic flux. तो यहाँ पे देखो शर्मा जी सबसे पहले आंसर दे रहे हैं ना, तो यहाँ पे हमें पता है कि हमारे पास में जो आपकी फ्लक्स डेंसिटी होती है, तो फ्लक्स डेंसिटी क्या होता है गाइस, ये होता है हमारा फाइव आई ये होता है, क्या होता है गाइस आपका ये फाइव आई ये होता है। तो यहाँ पे हमारे पास में जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होती है क्या होती है, nothing but flux passing through per unit value of area. Unit कितना हो जाएगा हमारा, वेबर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी। <clears throat> अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से, which of the following is the correct value of the magnetic permeability in a free space, है ना। कक्षा बारह से आ, किस किस ने इस क्वेश्चन को रटा था, है ना, मैग्नेटिक परमेबिलिटी की वैल्यू। तो यहाँ पे ना <laughs> सबको रटा होगा ना, तो डोंट वेस्ट टाइम, यहाँ पे कितना आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा। अगर तुम में से किसी ने गलत बताया तो फिर समझे रहना। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे, which of the following is the correct explanation sorry correct expression for the self inductance of a solenoid coil. अच्छा बहुत अच्छे ना, तो जो सोलेनॉइड कॉइल है गाइस बताएंगे फटाफट से, सोलेनॉइड कॉइल है ना, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड और जो इसकी इनसाइड मैग्नेटिक फील्ड है क्या होता है, जीरो, यानी कि यहाँ पे सॉरी यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड, यानी कि जिसे कॉन्सेंट्रिक मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं, तो कॉन्सेंट्रिक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे जो सोलेनॉइड कॉइल है सोलेनॉइड कॉइल को यूज़ किया जाता है, है ना, लाइक दिस, इस तरीके की सोलेनॉइड कॉइल होती है। अच्छा एक मिनट रुको, सो लाइक दिस है ना, इस तरीके के सोलेनॉइड कॉइल्स होती हैं। तो अब यहाँ पे जो सोलेनॉइड कॉइल्स हैं, तो यहाँ पे सोलेनॉइड कॉइल का आपका क्या पूछा, इंडक्टेंस पूछा गया ना, क्या पूछा गया, इंडक्टेंस। तो इसका जो इंडक्टेंस होता है गाइस ये कितना होता है, L is equal to Mu naught N square A upon L, ये होता है हमारे पास में इसका इंडक्टेंस, ठीक है। और एक बार आपने यहाँ पे क्या निकाल लिया, इससे इंडक्टेंस निकाल लिया, तो यहाँ पे क्या निकाल सकते हैं, जो कॉइल है, कॉइल में कितनी एनर्जी स्टोर है आप इसको निकाल सकते हैं। तो वन अपॉइंट टू क्या हो जाएगा हमारे पास में, one upon two half L I square हो जाएगा। तो ऑप्शन कितना आ गया, mu naught A square A upon L, option B हमारा एकदम ठीक ऑप्शन है। हम्म, अगला क्वेश्चन, यार इतना टेढ़ा मेढ़ा काहे बना है? Find the total resistance in the following circuit. हमें लगा कुछ मतलब अच्छा सा होगा यहाँ पे, है ना, बेकार में टेढ़ा मेढ़ा बना दिया है। हाँ बिल्कुल कर सकते हो संदीप, क्यों नहीं कर सकते हो, है ना, of course you can do. चलो अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे फटाफट से, क्या होगा सभी लोग जल्दी से, है ना। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस आपको फाइंड करना है ए और बी के बीच में नोड में, सभी लोग जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा, एवरीवन, सभी लोग बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन। देखो अब अगर इस वाले क्वेश्चंस की मैं बात करूँ ना, तो इस क्वेश्चन में देखो कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे सिंपल इसका डायग्राम इस तरीके से बन सकता है ना। मतलब यही बात हो गई कि जो चीज जो चीज़ हमारी सिंपल हो सकती थी उसको टफ कर दिया है, जो चीज़ हमारी सिंपल हो सकती थी उसी को टफ कर दिया है। तो ये हंड्रेड हो गया, ये हंड्रेड हो गया हमारे पास, है ना। और उसके बाद में ये हमारे पास में कितना हो गया, ये हमारे पास में हंड्रेड हो गया आपका, ये हमारे पास में हंड्रेड हो गया, और ये आपका हंड्रेड हो गया आपके पास में, ठीक है। और ये कितना हो गया गाइस हमारे पास में, ये आपके पास में ये भी हंड्रेड हो गया। अब बताओ यहाँ पे इस क्वेश्चन में कुछ बचा, इस क्वेश्चन में कुछ बचा क्या? और यहाँ पे क्या निकालना है तुमको, रेजिस्टेंस निकालना है। तो ये और एक किसमें हो गया हमारे पैरेलल में, इन दोनों का कितना आ जाएगा, फिफ्टी आ गया हमारे पास में, ठीक है। उसके बाद में ये सीरीज में हो गए, वंस अगेन ये आपके कितने हो गए, पैरेलल में हो गए। तो यहाँ से आप जो है आंसर निकाल दीजिए इसका ना। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, ठीक है। जस्ट मुझे एक मिनट दो जरा, एक मिनट है ना, एक मिनट से ज़्यादा मत देना, बस एक मिनट दे दो यहाँ पे। हम्म, हम्म, हम्म। तुमसे मिल के दिल का है जो हाल क्या कहें। और ये हो गया हमारा नेटवर्क शो इन फोल्डर, खुल जा सिम से। मैंने कुछ एक क्वेश्चन थे जो थोड़ा बाद में टाइप होके आ पाए थे ना, कुछ एक जो क्वेश्चन थे बाद में टाइप होके आ पाए थे। तो यहाँ पे चलो बताएंगे फटाफट से अगला क्वेश्चन हमारा क्या होगा। Identify the source that has the following symbol. यहाँ पे जो हमको दे रखा है ना ये चचा, बताएंगे यहाँ पे किसका सिंबल दे रखा है। चलो भानु ने ऑप्शन बिल्कुल ठीक बताया। चलो गर्दा उड़ा दो यहाँ पे, अंकित, भानु, राहुल, कौशिक, सभी लोग जल्दी से। क्या होगा राइट ऑप्शन? सॉरी सॉरी मैं साइड में आ जाता हूँ ना, इस साइड आ गया। uh, अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे अगर इस बात की सॉरी इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास में दो तरीके के सोर्स होते हैं, एक डिपेंडेंट होता है, दूसरा इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अ, अगर देखो ये इस तरीके का सोर्स रखा है ना, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, करंट सोर्स। और यहाँ पे जो बाहर का पैरामीटर होता है ये क्या होता है आपका, ये होता है कंट्रोल्ड पैरामीटर है ना, बिकॉज ये मैग्नीट्यूड को कंट्रोल करता है। तो ये क्या कहलाता है हमारा, ये कहलाता है गाइज आपका कंट्रोल्ड पैरामीटर। क्या कहलाएगा गाइज ये, ये कहलाएगा आपका कंट्रोल्ड पैरामीटर, ठीक है। तो हमारा सोर्स कौन सा हो गया, करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स। तो कहाँ दिखाई दे रहा है तुमको, करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स। हम्म, आगे चलेंगे। Uh, what will be the equivalent capacitance at the terminal A, यानी कि जो हमारा कहाँ है टर्मिनल ए ना, तो टर्मिनल ए बी से आपका जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस है क्या होगा, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बताएंगे फटाफट से यहाँ पे क्या होगा। बहुत अच्छे, शाबाश है ना, बहुत अच्छे गाइस, क्या होगा राइट ऑप्शन बस बता दो जल्दी से, यहाँ पे जल्दी से बता दो। <clears throat> तो यहाँ पे देखो, अ, लाइना एंड हर्षुल, अ, राकेश, अभिषेक एंड भानु, सभी लोग option, and please do like and share है ना, जिसने लाइक एंड शेयर नहीं किया please do like and share. चलो देखो यहाँ पे, अ, सबसे पहले यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट करो है ना। तो ये देखो ये दोनों जो कैपेसिटेंस है यहाँ पे कैसे लगेगा, इस पैरेलल में लगे हैं, पैरेलल में लगे हैं तो यहाँ पे क्या होगा, पैपे <laughs> तो पैपे नहीं होगा, यहाँ पे कितना होगा, सीरीज में हो जाएगा ना, कितना हो गया हमारा ये चार आ गया आपका, ठीक है। अब ये चार और चार किसमें आ गया हमारे यहाँ पे ना, ना अब देखो ये चार और चार की बात करें, ये चार और चार की ना, तो ये चार और चार हमारे वंस अगेन किसमें आ गए यहाँ पे, पैरेलल में आ गए है ना। तो यहाँ पे अब, अ, अ, वंस अगेन ये हमारे पैरेलल में आ गए, तो पैरेलल का कितना होता है हमारा, सीरीज में हो जाता है। तो कितना होगा हमारे पास में ये, तो ये चार हो गया, ये चार हो गया पैरेलल में, कितना आ गया गाइस हमारे पास में, ये एट आ गया आपके पास में, कितना आ गया, एट आ गया हमारे पास में। बस अब यहाँ पे, अ, सॉल्व कर लीजिए, तो ये हमारे पास में टू फेराडे हो गया, ये टू फेराडे हो गया हमारे पास में, और यहाँ से कितना हो गया हमारे पास में, ये एट फेराडे हो गया, एट फेराडे है ना। और ये कितना हो गया हमारे पास में, सो इट विल बी, यहाँ पे कितना आ गया आपके पास में, ये, ये आपका एट आ गया आपका, ठीक है, लाइक दिस एट फेराडे। बस अब तो हो गया हमारे पास में, सिंपल जस्ट सॉल्व इट है ना। तो अगेन ये कितना आ गया, ये हमारे सीरीज में, अ, सीरीज में तो पैरेलल में हो गया, उसके साथ अगेन सीरीज में, और अगेन हमारे किस में आ जाएंगे, पैरेलल में आ जाएंगे। चलो इसके आगे मैं नहीं करूंगा, है ना। अ, अगला क्वेश्चन हमारे पास में twenty five watt two, uh, two two zero यानी कि दो सौ बीस वोल्ट का कोई बल्ब है और ये वोल्ट है हमारे पास में, are connected in parallel to connect a two twenty volt supply, which of the following will, uh, produce a more bright. यहाँ पे कौन सा जो हमारा बल्ब है जो आपका ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे जलेगा आपका, है ना, कौन सा यहाँ पे क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा चमकेगा, जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट। दो यहाँ पे आपके बल्ब लगे हुए हैं, कौन ज़्यादा से ज़्यादा चमकेगा जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे एक आपका हंड्रेड what का है और दूसरा कौन सा हमारा ट्वेंटी फाइव वॉट का, दोनों कैसे लगे हैं, पैरेलल में लगे हैं, कौन ज़्यादा चमकेगा सभी लोग बताएंगे गाइज। बहुत अच्छा ना, तो देखो एंजिल, धर्मराज, हर्षुल, है ना, ढाई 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 डिशिया, बढ़िया। अब देखो यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास में दो यहाँ पे बल्ब है आपके, है ना, दो, ध्यान से समझना, दो आपके बल्ब है और कैसे लगे हैं आपके पैरेलल में ना। <laughs> तो हमारे पास में दो लोड है, यहाँ पे कैसे लगेंगे इस पैरेलल में टंगे हुए हैं आपके, है ना। अब यहाँ पे जो बल्ब का रेटिंग होता है ना, बल्ब का रेटिंग, तो बल्ब का जो रेटिंग होता है हमारे पास में ये क्या होता है, it is given by P is equal to V square by R, ये होता है हमारे पास में ना। तो यहाँ पे जो पावर है गाइस बल्ब की, क्या है आपका रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पे पावर ज़्यादा होगा जिसका, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या होगा उसका कम होगा आपका, है ना। सो let it be यहाँ पे ये क्या मान लो आर ए मान लो, ये आर बी मान लो, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो जिसका रेजिस्टेंस कम होगा ना, जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उसमें करंट आपका ज़्यादा से ज़्यादा फ्लो होगा, क्योंकि वोल्टेज आपका क्या रहेगा यहाँ पे एंटायरली आपका सेम रहेगा ना, पैरेलल में वोल्टेज हमारा सेम रहेगा। तो अब यहाँ पे हमारे पास में जो ज़्यादा करंट किस में जाएगा बताओ, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमारे पास में जो आर हंड्रेड होगा ये लेस देन होगा किससे, आर आपका ट्वेंटी फाइव से होगा कि नहीं होगा। तो ज़्यादा करंट कौन यहाँ पे ड्रॉ करेगा, आपका जो आर हंड्रेड है। तो यहाँ पे हंड्रेड what का बल्ब है क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे ग्लो करेगा। एंड इसका उल्टा कहाँ कर देना बेटा, इसका उल्टा कहाँ कर देना है ना, जस्ट रिवर्स है ना, जस्ट रिवर्स। अगर मान लीजिए यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आ जाता है सीरीज में तो क्या करेंगे, जस्ट रिवर्स। किसके लिए, जो आपका सीरीज कनेक्शन है, सीरीज कनेक्शन के लिए क्या कर दोगे, जस्ट रिवर्स कर दोगे, ठीक है। चलो अच्छा, यहाँ पे एक ट्रिक देख लो है ना, एक ट्रिक देखो। <clears throat> जैसे मान लो यहाँ पे हमारे पास में कोई भी दो बल्ब है आपके, है ना, two bulb of same rating, two bulb of same rating, ठीक है। हमारे पास में दो बल्ब हैं किसी के सेम रेटिंग के, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। और इस तरीके का तुमको क्वेश्चन देखने को मिलता है, ये आपका टाइम सेव करेगा काफ़ी। अगर दो बल्ब है हमारे पास में और इस यहाँ पे सेम रेटिंग है ना, दो बल्ब ऑफ सेम रेटिंग, तो यहाँ पे तुम्हें पूछा जाता है कि power consumed by the bulb है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में जो पावर कंज्यूम्ड बाय बल्ब होता है ना, ये क्या होता है गाइस आपका, ये होता है आपका पी टी वाई टू, यानी कि हमारे पास में कैसे लगे हैं अगर ये सीरीज में लगे हैं, ठीक है। तो सीरीज में अगर लगे तो हमारा टोटल पावर का क्या कंज्यूम करेंगे, आधा कंज्यूम करेंगे। और ये ट्रिक मैं पहले भी बता चुका हूँ। और यहाँ पे जो पावर कंज्यूम्ड होगा वो कितना होगा आपका, टू टाइम्स ऑफ पीटी, अगर किस में लगे हमारे सीरीज में लगे हैं, किस में लगे हैं, सॉरी पैरेलल में लगे हुए हैं आपके, ठीक है। तो इस तरीके के तमाम तुमने क्वेश्चन देखे कि नहीं देखे, एक बार फटाफट से कमेंट करके बताओ ना, देखे कि नहीं देखे, हाँ या ना, देखे हैं ना तुमने, देखे हैं ना इस तरीके के क्वेश्चंस। तो यहाँ पे जो ट्रिक है गाइस, ट्रिक को जरूर याद रखिएगा। हम्म, अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा सभी लोग। For magnetically coupled circuit mutual inductance is always, हाँ अगर दो से ज़्यादा है तो आर से uh, कर सकते हो ना राहुल, है ना, आपकी बात से कंप्लीटली एग्री हूँ। तो ये अगर यहाँ पे दो से ज़्यादा है तो दो से ज़्यादा है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे उतने से डिवाइड कर सकते हो और उतने से ही आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। मैंने दो के लिए बताया, आप सेम इन एन के लिए, एन नंबर ऑफ कनेक्शंस के लिए आप इसको अडॉप्ट कर सकते हैं मेरे जिगर के टुकड़ों। आय हाय, वेरी नाइस। चलो बताएंगे अगले क्वेश्चन का ऑप्शन क्या होगा।
अब देखो यहाँ पे फॉर मैग्नेटिकली कपल्ड सर्किट है ना, म्यूचुअल इंडक्टेंस ऑलवेज। अब हमारे पास में जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है, तो म्यूचुअल इंडक्टेंस देखो होता क्या है ना, यहाँ पे जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है क्या होता है, तो जो म्यूचुअल इंडक्टेंस का फॉर्मूला होता है यहाँ पे, यहाँ पे एक चचा थे, चचा ने बताया था क्या होता है, square root of L one and L two है ना, ये होता है। अब जो के की वैल्यू होती है, के कितना होता है गाइज आपका, जीरो टू वन होता है आपका। क्या होता है गाइज आपका, ये जीरो टू वन होता है हमारा। और यहाँ पे इंडक्टेंस कैसे होंगे, हमेशा पॉजिटिव होंगे, तो जो आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस है इसकी वैल्यू हमेशा कैसी आएगी guys, it is always positive है ना। किसी भी केसेस में क्या हो गया, ये हमारा जो है निगेटिव नहीं हो सकता, so it is always positive. अब आप कहेंगे सर के जीरो हो गया, के बेटा जीरो नहीं हो सकता, कुछ तो फ्लक्स जाएगा, के की वैल्यू जीरो होना मतलब फ्लक्स का इतू सा भी ट्रांसफर नहीं होना। चलो बताएंगे यहाँ पे। <clears throat> तो यहाँ पे नंदा, शुभम, मंजू, अभिषेक सभी लोग गर्दा उड़ा रहे हैं गाइज। अगला क्वेश्चन है कैलकुलेट जी, अच्छा जी इक्विवेलेंट यहाँ पे मतलब है गाइस आपका कंडक्टेंस है ना, यहाँ पे कंडक्टेंस पूछा जा रहा है क्योंकि यूनिट भी आपको सीमेन दे रखा है, तो थोड़ा सा प्लीज ध्यान रखना। क्वेश्चन अच्छा है और इस तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में, बताएंगे जल्दी से। जीरो नहीं होगा संदीप, जीरो किसी भी केस में नहीं होगा क्योंकि के कभी भी जीरो नहीं हो सकता ना। के जीरो होने का मतलब है कि यहाँ पे कोई भी फ्लक्स का लिंकिंग नहीं हो रहा आपका, है ना। यहाँ पे जो हमारा यूजफुल फ्लक्स हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और इस तरीके के जो कनेक्शन है इलेक्ट्रिकल में एम्प्लाई कभी किए नहीं जाते हैं। अब देखो हमारे पास में ना, तो सबसे पहले ये क्या चीज़ याद रखना, रेजिस्टेंस के रेसिप्रोकल क्या होता है, कंडक्टेंस है ना। रेजिस्टेंस के रेसिप्रोकल क्या होता है, कंडक्टेंस। तो जो चीज़ रेजिस्टेंस में सीरीज में होगी वही कंडक्टेंस में पैरेलल में होगी और वाइस वर्सा। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो ये कैसे लगे हुए हमारे पास में, ये लगे हैं आपके सीरीज में, so they are looking like in a parallel. कितना हो जाएगा आपका ट्वेल्व इंटू सिक्स और कितना हो गया आपका ट्वेल्व एटीन हो गया, तो कितना हो गया छः तीन अठारह और कितना हो गया हमारे पास में फोर ओम आ गया आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये किसमें आ गया हमारे पास में, फोर और टू और ये फोर और टू है ना। तो now they are connected in the series है ना। तो अब हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये आपके पास में सीरीज में हो गया, तो ये हमारे पास में बारह हो गया और बारह आपका यहाँ पे किसके साथ में कनेक्ट हो गया आपका ये, सो चार और दो छः, छः के साथ में कनेक्ट हो गया है ना। तो यहाँ पे बारह और छः अगेन किस में आ गया हमारे सीरीज में, सीरीज में मतलब किस में हो जाएंगे हमारे पैरेलल में हो जाएंगे। तो कितना आ गया आपका बारह इंटू सिक्स डिवाइडेड बाय अठारह, तो कितना आ गया हमारे पास में अगेन ये चार ओम निकल के आ जाएगा। तो राइट ऑप्शन कितना आ गया हमारे पास में, option B is the right option, ठीक है। सभी को क्लियर है ना, कोई दिक्कत समस्या परेशानी एवरीवन, uh, सभी को क्लियर है ना गाइस, एक बार फटाफट से बताएंगे, बताएंगे फटाफट से। आर एस कुर्मी की बुक से सर कैसे हैं एसएससी, ठीक है ओके ओके है ना। चलो सभी को क्लियर है, एक बार फटाफट से बताएंगे एवरीवन, एवरीवन सभी को क्लियर है ना, कोई ऐसा तो नहीं जिसको डाउट हो। चलो तो यहाँ पे सभी ने गर्दा उड़ाया, गौरव, बबली, भानु, प्रियंका। सर इक्विवेलेंट निकाल के इन्वर्स नहीं कर सकते प्रियंका, क्योंकि यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे क्या दे रखा है, यूनिट क्या दे रखा है, यूनिट सीमेन दे रखा है, यहाँ पे यूनिट सीमेन दे रखा है। हाँ यहाँ पे क्या होता है, यूनिट ओम होता तब आप बार एक बार के लिए इस कॉन्सेप्ट के बारे में सोच सकती थी, लेकिन यहाँ पे यूनिट क्या दे रखा है आपको, सीमेन दे रखा है ना, ठीक है। चलो क्लियर द पॉइंट. नाउ आगे चलेंगे यहाँ पे। A DC voltage source has a source resistance variable from a 5 to 25 and connected to a load uh, 10 ohm, ठीक है। The maximum power transfer the source resistance should be, यानी कि maximum power resistance, maximum power के लिए जो हमारा सोर्स रेजिस्टेंस है गाइस, सोर्स रेजिस्टेंस आपका क्या होना चाहिए बताएंगे फटाफट से। एवरीवन एवरीवन जल्दी से चलो फटाफट से बताएंगे guys. Last one explain please, ठीक है नंदा कोई बात नहीं है ना। चलो बाकी लोग इसका आंसर बताएंगे, मैं तब तक नंदा को बता दूं। देखो नंदा यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना होता है बेटा, रेजिस्टेंस होता है आपका वन अपॉन जी है ना, कंडक्टेंस। तो जो रेजिस्टेंस में हमारा सीरीज में होगा वो यहाँ पे कैसा होगा, पैरेलल में होगा, और जो यहाँ पे पैरेलल में होगा वो यहाँ पे कैसा होगा आपका, सीरीज में होगा आपका, ठीक है। इतनी सी बात है आपका, और कुछ भी नहीं बात है ना। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें इस वाले क्वेश्चन में, तो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ना चिपकू टाइप का क्वेश्चन है। कैसा क्वेश्चन है ये वाला आपका, थोड़ा सा चिपकू टाइप का क्वेश्चन है। देखो सबसे पहली चीज यहाँ पे अगर हम बात करें एमपीटी के लिए, तो एमपीटी बहुत ही सिंपल सी थ्योरम है। तो एमपीटी इस क्या कहता है हमारे पास में, एमपीटी देखो आपके पास में कहता है कि जो लोड रेजिस्टेंस हमारा आरएल है ना, ये आपका जो लोड रेजिस्टेंस है यहाँ पे, और ये क्या हमारे पास में सोर्स रेजिस्टेंस है ना। तो यहाँ पे जो हमारा लोड रेजिस्टेंस है एमपीटी के लिए, लोड शुड बी वेरिएबल है ना। एमपीटी के वैलिडेशन के लिए है ना, एमपीटी के वैलिडेशन के लिए आपका लोड कैसा होना चाहिए, RL must be variable, otherwise RL is not a vari sorry otherwise MPT is not validate है ना। तो अब यहाँ पे देखो हमारा आरएल कैसा कर दिया, कांस्टेंट कर दिया। आरएल कैसा कर दिया इन्होंने, कांस्टेंट कर दिया, जबकि आरएस कैसा कर दिया इन्होंने यहाँ पे, ये जो आपका यहाँ पे आरएस है या आरटीएच ले लीजिए, ये आपने ये वेरिएबल कर दिया, जबकि आरटीएच यहाँ पे कैसा हो गया, कांस्टेंट हो गया, सॉरी आरएल कांस्टेंट हो गया, आरएल यहाँ पे कांस्टेंट हो गया गाइस। तो now in this case MPT is not valid, MPT is not valid. अब देखो एमपीटी तुम्हारा वैलिड हो चाहे ना हो हमारा, है ना, एमपीटी हमारा वैलिड हो चाहे ना हो, व्हाट आई वांट है ना, मुझे क्या चाहिए यहाँ पे, मुझे चाहिए होगा यहाँ पे uh, जो है मैक्सिमम पावर। अब मैक्सिमम पावर तुम्हें कैसा मिलेगा, मैक्सिमम पावर तुम्हें जब मिलेगा आरएल के अक्रॉस जो लोड वोल्टेज है, लोड वोल्टेज कैसा होना चाहिए आपका, ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कि मैक्स टू मैक्स होना चाहिए। अगर आरएल के अक्रॉस आउटपुट वोल्टेज ज़्यादा है तो यहाँ का जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वीएस है ना, वीएस कैसा होना चाहिए, VS should be minimum. VS कैसा होना चाहिए, it should be minimum. तो यहाँ पे वीएस का वैल्यू कितना होगा आपका, आई इंटू आर एस है ना। आई पे तुम्हारा कोई जोर नहीं है, लेकिन आर एस के ऊपर तुम्हारा जोर है कि नहीं है, बोलो हाँ या ना। तो अगर आइडियल केस की बात की जाए है ना, अगर आइडियल केस की बात की जाए तो आइडियल केस में आर एस कितना हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा आइडियल लेकिन यहाँ पे प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो आर एस कैसा होना चाहिए, R S should be minimum. R S कैसा होना चाहिए हमारे पास में, मिनिमम होना चाहिए। तो मिनिमम वैल्यू कैसी होगी हमारी यहाँ पे 5 होगी। तो, अ, करंट यहाँ पे क्या करेगा, current choose the minimum impedance path so that आपका जो, अ, पावर है हमारा पावर आर एल के अक्रॉस कैसा मिल सके, मैक्सिमम मिल सके, ठीक है। चलो क्लियर, आगे चलेंगे, बताएंगे फटाफट से अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। If the current supplied by a source is 5 ampere, then what is the source voltage? हमारा जो सोर्स वोल्टेज है यहाँ पे सोर्स वोल्टेज क्या होगा, सभी लोग बताएंगे, सभी लोग जल्दी से बताएंगे गाइस। तो यहाँ पे देखो समीर, पाजी, मंजू सभी लोग यहाँ पे बता रहे हैं। अ, सर बुक ले सकता हूँ, R S Khurmi. R S Khurmi electrical में तो बेटा कोई बुक नहीं होती। अ, I think आप मैकेनिकल की बात कर रहे हैं क्या? अब यहाँ पे यार इलेक्ट्रिकल का क्लास चल रहा है, मैकेनिकल का क्लास नहीं चल रहा है। चलो यहाँ पे अगला क्वेश्चन बताएंगे। सॉरी मैं साइड में आ जाता हूँ। हम्म, अभी क्वेश्चन उस साइड इस साइड देना तो मैं उस साइड कर देने की आदत है मुझे, है ना। चलो सभी मेरे यहाँ पे जिगर के टुकड़े जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या होगा राइट आंसर। गाइज यहाँ पे है ना लव you love you बोल के गर्दा उड़ा दो। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले चीज़, यहाँ पे जब भी तुमको ऐसा कुछ नजर आए है ना, तो जब भी तुम ऐसा देखते होगे ना ना तो तुम्हें कौन सा गाना याद आता है ना, जब जब देखूं है ना तुमको ही पाऊँ। तो अब यहाँ पे वो ठीक बात है ना कि जब जब देखूं तो तुमको ही देखूं, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले क्या देखोगे, ब्रिज को देखोगे ना, और ब्रिज कैसा है तुम्हारा, बैलेंस। तो यहाँ पे ब्रिज हमारा कैसा हो गया गाइस, बैलेंस हो गया। सो ब्रिज is balance. अब जैसे ही अगर ब्रिज आपका बैलेंस हुआ तो गैल्वेनोमीटर में से करंट कितना हो जाएगा हमारा, जीरो। तो करंट आपका कितना हो जाएगा, 6 ओम में से ये जीरो हो जाएगा। Now it is a very simple circuit है ना, बहुत सिंपल सर्किट बन जाता है हमारे पास में। तो ये देखो आपके पास में कितना हो जाएगा, ये आपका वोल्टेज सोर्स हो गया, वोल्टेज we, और how much is current drawing from this source, it will 5 ampere. Now it can be redraw look like this. Now it is a very simple circuit and you can calculate very easily by the nodal analysis or any method. Okay, तो it will be uh, कितना हो गया हमारे पास में 6 4 एंड ये कितना हो गया आपका 6 एंड 4 हो गया आपका, ठीक है। तो यहाँ पे करंट आया हमारे पास में 5 एम्पियर, तो 2.5 इसमें जाएगा, 2.5 इसमें जाएगा ना, तो वोल्टेज V कितना आ गया हमारा 2.5 into ten, it will be कितना आ गया हमारे पास में <laughs> 25 वोल्ट, ठीक है। So 25 is the right option. तो हमारे पास में कितना आ गया, option B is the right option. Very nice guys, है ना, हेड्स ऑफ you सभी लोगों को। चलो अगला क्वेश्चन बताइए क्या होगा। वाह, English continuation, oh my God, अच्छा इंग्लिश देख रहा है ना, इंग्लिश की फीलिंग। चलो ओके, नो इशू। <clears throat> चलो यहाँ पे बताएंगे find V A minus V B in the following part of the given circuit. Bit fast guys, bit fast, देख तो सही। तो यहाँ पे uh, देखो सबसे पहले यहाँ पे मैंने तुम्हें क्या सिखाया ना, देखो मगर प्यार से, है ना। Now start apply the KVL, sorry KVL, okay. So what I told you, I always said to you कि uh, resistance is a passive element and current is entering from the positive and it is a leaving from the negative terminal. Okay, so now you got a polarity now and uh, it is a voltage source and यहाँ पे आपको जो है पोलरिटी गिवन है ना। नाउ अपन अपने पास में अगेन क्या है गाइस, हमारे पास में रेजिस्टेंस है ना, current entering from the positive and leaving from the negative है ना। तो यहाँ पे आपको ये दे रखा है। अब यहाँ पे सिंपल क्या लगाना है, आपको केवीएल लगा देना। So what is the value of V A B. तो यहाँ पे देखो हमारे पास में करंट गया कितना, पाँच एम्पियर का, कितना हो गया हमारे पास में two into five, it will two into five है ना। Now what, यहाँ पे माइनस मिला और मैंने तुम्हें क्या बताया कि के सी एल चचा ने, के वी एल चचा ने ऐसा कहीं नहीं कहा कि माइनस का प्लस प्लस का माइनस लेना, जो तुम्हें मिल जाए वो ले लो ना, रिस्पेक्ट what you have. तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास में, माइनस फाइव आ गया, ठीक है। उसके बाद में आगे चले तो कितना है हमारे पास में, ये आ गया आपके पास में वन सेकेंड कितना आ गया, फाइव आ गया। और यहाँ पे it will get cancel out, कितना आ गया हमारे पास में, टेन वोल्ट आ गया, ठीक है। तो राइट ऑप्शन कहाँ गया हमारे पास में, option is the right option, ठीक है। आगे चलेंगे इस अगले क्वेश्चन पे। If network has and dash dash between nodes, the concept of super node is use instead of the nodal analysis. यानी कि यहाँ पे they are asking about you concept of super node, है ना। This is not about the nodal analysis, this is all about the concept of the super node. Bit wise guys everyone, बताएंगे फटाफट से क्या होगा। या सो वाव है ना, everyone looking like a very energetic है ना, fantastic guys, hats off you. तो यहाँ पे शर्मा जी है ना, छक्का चौका मारते हुए यहाँ पे ना गर्दा उड़ाते थे। आंसर क्या है गाइज, आप देखो यहाँ पे अगर हम बात करें सुपर नोड होता क्या है आपके पास में ना, तो नोडल एनालिसिस में अपन क्या करते हैं कि यहाँ पे अपन नोड लगा के और जो लेस नंबर ऑफ इक्वेशन है यानी कि इटरेशन हमको कम चाहिए होते हैं, राइट। अब देखो यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैं एक नेटवर्क बना रहा हूँ है ना, इसको ध्यान से देखो, एक ये मैंने नेटवर्क बनाया यहाँ पे और मैंने तुमसे कहा कि यहाँ पे ए और बी के पॉइंट का क्या निकालो, यहाँ पे आप यहाँ पे ए और बी का वोल्टेज निकालो है ना, नोड और A, node A and node B का वोल्टेज निकालिए। Now how can you calculate, how can you calculate now. अब देखो यहाँ पे now you are not able to calculate है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो नोड के बीच में अपन ने क्या लगा दिया, यहाँ पे एक नोड वोल्टेज लगा दिया ना, दो नोड के बीच में एक यहाँ पे आइडियल सोर्स लगा दिया ना। तो बेसिकली ये क्या है आपका आइडियल सोर्स, अगर रेजिस्टेंस लगा होता तब तो यहाँ पे करंट निकाल सकते थे ना। नोडल के लिए तो हमें करंट निकालना पड़ेगा, बिल्कुल। नोडल क्या होता है, combination of KCL plus Ohm's law. अब यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे you can not calculate the current है ना। तो अब यहाँ पे अपन इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, ए और बी पे कंबाइंड इक्वेशन लगाते हैं और एक बार इस लूप में केवीएल लगाते हैं, तब यहाँ पे इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे वोल्टेज सोर्स है ना, वोल्टेज सोर्स है अच्छा यहाँ पे क्या लिखो, आइडियल वोल्टेज सोर्स, ठीक है। इससे बेटर लिखो क्या, आइडियल वोल्टेज सोर्स लिखो, क्योंकि अगर प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स रखोगे यहाँ पे तो जो है आप कैलकुलेशन कर सकते हो। हम्म चलो बताएंगे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
<clears throat> बताएंगे फटाफट से क्या होगा। सर एक दिन टेन आवर्स का मैराथन लो, क्या चाहते हो संदीप, है ना, मैं घर दोबारा लौट के ना जाऊँ, दस घंटे का मैराथन है, तुम लोग खुद दस घंटे नहीं टिकोगे, है ना, मतलब मैं टिक भी जाऊँगा, तुम लोग यहाँ पे दो घंटे में तुम्हारा है ना हाई हाई हो जाता है तुम्हारा, और दस घंटे में तुम पता नहीं क्या ही करोगे। चलो बताएंगे क्या होगा राइट ऑप्शन। चलो यहाँ पे बताएंगे फटाफट से क्या होगा। Find the current I naught in the following network. यहाँ पे जो गिवन नेटवर्क है इसका क्या होगा। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। हम्म अब देखो यहाँ पे ना ये जो, जो तीर कमान जैसे तुम्हें दिखाई दे रहा है ना, ये जो तीर कमान जैसे तुम्हें दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्या लगाना है, सिर्फ तुम्हें केसीएल चचा को याद करना है। क्या याद करना है, केसीएल चचा को, बाय केसीएल। तो बाय केसीएल, अब देखो केसीएल से तुम्हें यहाँ पे क्या आया, ये करंट आउटगोइंग है, ये करंट हमारा इनकमिंग है, ये करंट इनकमिंग है, ठीक है। ये करंट कैसा आउटगोइंग है हमारे पास में, तो आउटगोइंग कितना हो गया हमारे पास में, आई नॉट प्लस टेन, और यहाँ पे कितना हो गया हमारे पास में, इनकमिंग कितना हो गया आपका दो और चार, दो प्लस चार कितना हो गया छः। तो यहाँ पे आई नॉट कितना आ गया हमारे पास में, it will be six minus ten, it will be minus four, ये आ गया हमारे पास में, ठीक है। चलो एंड गाइस तुम्हें अब देना है एक गुड न्यूज़, है ना, गुड न्यूज़ देना है, और गुड न्यूज़ वो सभी लोग सुनेंगे, गुड न्यूज़। तो गुड न्यूज़ है ना, तो मैंने यहाँ पे चार सेशन प्लान किए हैं, जिसमें से तीन सेशन मैं लूँगा, एक सेशन अनंत सर लेंगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो सेशन रखेंगे हम लोग, यहाँ पे सेशन में रखे गए हैं 250 क्वेश्चंस, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चंस रखे गए हैं गाइस, ये रखे गए हैं कितने, 250 क्वेश्चंस। और ऐसे मैं तीन सेट लूंगा, यानी कि कितने क्वेश्चंस हो गए आपके, साढ़े सात सौ क्वेश्चन हो गए आपके तीन सेट के, ठीक है। और ये यहाँ पे वाई टी पे लाइव होंगे, वाई टी पे लाइव होंगे, ठीक है, ध्यान से सुनो, वाई टी पे लाइव होंगे। और इसमें मैं ऑलमोस्ट आपका जो पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस को कवर करूंगा और तुमको कंप्लीट रिवीजन कराऊंगा। ये कहलाएंगे आपके मिनी मैराथन, ठीक है। और बाद में छः सात आठ, ठीक है, छः सात आठ, ये जो छः सात आठ ये जो डेट है ना, यहाँ पे मैं तुम्हें क्या कराऊंगा, कॉन्सेप्ट के रिवीजन कराऊंगा, ठीक है। यहाँ पे क्या कराऊंगा, आपका जो कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट के रिवीजन यहाँ पे, या फिर हो सकता है आपका क्वेश्चन के थ्रू भी रिवीजन करा दूं आपको, ठीक है। तो आने वाला ये आपके लिए स्ट्रेटजी है। तो मंडे को तुम लोग थोड़ा सा ना एनर्जेटिक होके बैठना, बाहुबली बन के बैठना, यहाँ पे सीधे ढाई सौ क्वेश्चन कराए जाएंगे तुमको, ठीक है। कैसे होंगे, ढाई सौ क्वेश्चन कराए जाएंगे। कैसा लगा सेशन ये बताओ पहले। हम्म, आज के लिए इतना ही काफ़ी दोस्तों, यहाँ पे एंड अप करेंगे। कैसा लगा सभी लोगों को सेशन एक बार सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताएंगे जरूर, ठीक है। बहुत जल्दी रोहित है ना, बहुत जल्दी रेडी हो जाएगा, मंडे को मिल जाएगा पेड बैच में, और यहाँ पर भी मैं देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। एंड प्लीज़ अगर सेशन अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, ओके। चलो सो सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much guys session को देखने के लिए, लाइक और शेयर करने के लिए और इतना प्यार देने के लिए, ठीक है। मतलब पता ही नहीं चला दो घंटे कब चले गए आपके, ठीक है ना।
तो आ, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर आपसे मंडे को ढाई सौ क्वेश्चंस के साथ में, है ना। सो बी रेडी गाइज, है ना, यहाँ पे धक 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 और SSC JE धाएं धाएं धाएं, ठीक है। So bye bye guys and thank you so much सभी को एक बार प्यार से राधे राधे। एंड प्लीज ऑफलाइन जाके यार कमेंट वमेंट कर दिया अगर तुम लोग सुनते नहीं हो कसम से, है ना, ऑफलाइन जाके कमेंट सब लोग आज कर देना, ठीक है। तो मैं सबके कमेंट यहाँ पे मंडे को दिखाऊंगा अभी जिस जिसने कमेंट किए हैं, ओके। चलो बाय बाय गाइज।